जय हिंद प्यारे साथियों, unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और हमारी आईसीटी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की जो सीरीज़ थी बिल्कुल हमारी कंटिन्यू चल रही थी और उसमें हमने एक क्लास कंप्लीट कर लिया था जिसमें मैंने आपको बता दिया था कि आईटी और आईसीटी दोनों में क्या डिफरेंस है। आईसीटी आईटी का उपसमुच्चय है या आईटी आईसीटी का उपसमुच्चय है, इसको मैंने आपको बहुत ही अच्छे से समझा दिया था। ठीक है, आईटी का मतलब होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और आईसीटी का मतलब होता है इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। ठीक है, आईटी आईसीटी का उपसमुच्चय होता है या आईसीटी आईटी का उपसमुच्चय होता है, ये आपको एक बार याद करना है। ठीक है, इसके अलावा मैंने आईसीटी के यूजेस बताए थे कि फ़िलहाल में आईसीटी का कितना महत्व है। आज यदि हम इस दुनिया में जी रहे हैं तो उसमें आईसीटी का कितना बड़ा योगदान है, हमें आईसीटी की क्या-क्या कमियां हैं जिनकी वजह से, सॉरी आईसीटी ऐसी कौन-कौन सी परिस्थितियां हैं, ऐसी कौन-कौन सी कंडीशन है जो हमारे सामने आईसीटी की वजह से आई हैं। यदि आईसीटी नहीं होती तो उन स्थितियों का हमें सामना नहीं करना पड़ता। ठीक है, ओवरऑल मैं कहूँ कुछ शब्दों में तो मैंने आईसीटी के बारे में बताया, आईटी के बारे में बताया, आईसीटी के महत्व बताए, आईसीटी की खामियां बताई कि आईसीटी की वजह से क्या-क्या सिचुएशन ख़राब हुई है। अब हम पढ़ेंगे, इसके अलावा मैंने आईसीटी के घटक बताए, जैसे हार्डवेयर के बारे में बताया मैंने, सॉफ्टवेयर के बारे में बताया मैंने, मानव संसाधन के बारे में बताया, ठीक है, जिसको हम मानवीय संसाधन कहते हैं। और इसके अलावा मैंने दूर संचार एवं नेटवर्क प्रौद्योगिकी के बारे में बताया। ये सारे के सारे क्या हैं, बहुत ही अच्छे से मैंने आपको समझा दिए हैं। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं आपके साथ में आईसीटी से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण शब्द हैं। ठीक है, जैसे आईसीटी इंफॉर्मेशन एक शब्द है, कम्युनिकेशन एक शब्द है, टेक्नोलॉजी एक शब्द है। तो हमें इन शब्दों का मीनिंग भी पता होना चाहिए कि इनका मतलब क्या है। तो सबसे पहले मैं बताऊं आपको इंफॉर्मेशन। आई का मतलब होता है इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन शब्द है जो लैटिन भाषा के फॉर्मेट या, या फोरम शब्द से बना होता है। देखो ये चीज़ सुनकर आपको थोड़ा सा झटका लगा होगा कि यार इंफॉर्मेशन शब्द है जो फॉर्म या, फॉर्मेटिया शब्द से बना है या फोरम शब्द से बना हुआ है। आपको थोड़ा सा अजीब लगा होगा कि इंफॉर्मेशन शब्द फॉर्मेटिया या फिर फोरम शब्द से बना है। फॉर्मेटिया का अर्थ होता है किसी वस्तु के वास्तविक रूप को जानना। जो फॉर्मेटिया होता है, जो फॉर्म होता है, उसका जो रियल मीनिंग होता है, उसका जो वास्तविक अर्थ है वो है कि किसी वस्तु को वास्तविक रूप से जानना। कोई भी वस्तु है एक्स वाई जेड, उसको रियलिटी के साथ जानना, किसी को कोई ज़रूरी बात बताना या कहना, इंफॉर्मेशन देना, सूचना देना। देखो मैं अब सबसे पहले आपको एक छोटा सा डेमो देके बताता हूँ इंफॉर्मेशन का। मैंने आपको सूचना दिया कि नेट की जो एग्ज़ाम डेट है, जो फॉर्म फिलअप करने की डेट है, वो आगे एक्सटेंड हो गई है। मैंने क्या दिया आपको? इन्फॉर्मेशन दी, मैंने आपको सूचना दी, मैंने आपको एक नई बात बताई, मैंने आपको एक नई जानकारी दी, ठीक है। और ये जानकारी क्या थी? आपके लिए उपयोगी थी। क्या थी? उपयोगी, उपयोगी थी। तो ध्यान रहे, इंफॉर्मेशन का मतलब होता है आप कोई ऐसी बात किसी को बता रहे हो जो सामने के वाले के लिए उपयोगी है, उसको हम इंफॉर्मेशन कहते हैं। दूसरी बात, वो नई है। क्या है? वो नई है। तो किसी को कोई ज़रूरी बात बताना, बात में उसके लिए उपयोगी है, वो ज़रूरी है, उपयोगी है, बात एक ही है। कहना, किसी से कोई बात सुनना, समाचार सुनना आदि सब सूचना है। आप न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं, आप लॉकडाउन के टाइम हर ऑलवेज अपडेट रहते थे कि भाई कितने कोरोना केस चल रहे हैं, तो वो हमारे लिए सूचना थी। इसके अलावा बहुत सारे एंकर हैं, जैसे एनडीटीवी न्यूज़ है, जितने भी न्यूज़ चैनल हैं जो हमें क्या देते हैं, इन्फॉर्मेशन देते हैं, और उनके द्वारा जो कही हुई बात होती है वो हमारे लिए क्या होती है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है, हमारे लिए वो ज़रूरी होती है, साथ ही साथ हमारे लिए वो नई भी होती है। उसके बाद आता है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन को मैं जब कम्युनिकेशन की यूनिट पढ़ाऊँगा बहुत अच्छे से समझाऊँगा वहाँ पर, लेकिन मैं यहाँ पर भी बता देता हूँ, किसी प्रकार की सूचना एवं जानकारी के आदान प्रदान को ही हम संचार कहते हैं। कोई भी किसी भी प्रकार की जो सूचना है, कोई भी किसी भी प्रकार की जो जानकारी है, उसका जो हम आदान प्रदान कर रहे हैं, मैं यहाँ पर अपनी बात आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो जानकारी जो शेयर कर रहा हूँ या मैं जो अपना नॉलेज है मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो ये जो शेयर करने की प्रोसेस है, जो ये शेयर करने की प्रोसेस है, ये क्या है, कम्युनिकेशन है। यदि कम्युनिकेशन नहीं होता तो मैं अपना नॉलेज आपके साथ शेयर नहीं कर पाता। मेरे अंदर चाहे कितना भी ज्ञान क्यों ना है, यदि कम्युनिकेशन नहीं होता तो मैं किसी भी हाल में अपना ज्ञान आपके साथ शेयर नहीं कर पाता। आज मेरे अंदर जितना भी ज्ञान है, जितना भी नॉलेज है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, या इस दुनिया में जो भी कैंडिडेट अपनी मन की बात किसी दूसरे कैंडिडेट के साथ शेयर कर रहे हैं, तो वो सब किसकी वजह से हो रहा है, वो सब केवल और केवल कम्युनिकेशन की वजह से हो रहा है।
ठीक है, कम्युनिकेशन के बारे में आगे मैं आपको फुल डिटेल से बताऊंगा कि कम्युनिकेशन शब्द की उत्पत्ति कम्युनिस्ट से हुई है, कम्युनि कम्युनिस्ट या कम्युनिकेयर से हुई है, सारा डिटेल से जब हम कम्युनिकेशन का यूनिट पढ़ेंगे। टेक्नोलॉजी, प्रौद्योगिकी का उपयोग करके हम किसी भी काम को आसान और सुविधाजनक कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी क्या है भाई? इंफॉर्मेशन है मेरे पास, मेरे पास कोई जानकारी है, वो जानकारी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, आपके लिए बहुत उपयोगी है। कम्युनिकेशन का मीडियम अवेलेबल है, क्या है? कम्युनिकेशन का मीडियम भी अवेलेबल है, लेकिन टेक्नोलॉजी नहीं है। यदि कम्युनिकेशन भी है मेरे पास, आपके पास भी है कम्युनिकेशन, मेरे पास नॉलेज भी है, आपके पास भी है नॉलेज, लेकिन क्या यदि ये यूट्यूब, ये मोबाइल फ़ोन, ये नेटवर्क ये नहीं होता तो क्या मैं अपना ज्ञान आपके साथ शेयर कर पाता? बिल्कुल नहीं कर पाता। आज मैं अपना ज्ञान आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, किसके माध्यम से? कम्युनिकेशन के माध्यम से। लेकिन इस जो कम्युनिकेशन का जो माध्यम है ना, इसमें मेन रोल निभा रहा है कौन? टेक्नोलॉजी। और टेक्नोलॉजी में कौन कौन? जैसे मोबाइल फ़ोन है, जो भी आपका सिम कार्ड में जिस नेटवर्क को यूज़ कर रहे हो, चाहे वो आइडिया हो, चाहे वो एयरटेल हो, चाहे वो फिर वो जियो हो, ठीक है। इसके अलावा आप एयरफोन लगा रखे होंगे जिससे कि मेरी क्लियर आवाज़ सुनाई दे। मैं यहाँ पर माइक्रोफोन का यूज़ कर रहा हूँ जिससे कि मेरी आवाज़ आपको क्लियर सुनाई दे। तो ये क्या टेक्नोलॉजी है। हम अपना जो सूचना शेयर करने की जो प्रोसेस है, जो हमारी नई जानकारियों को दूसरे के साथ शेयर करने की जो प्रोसेस है, उसको हम और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव तरीके से करें। इसके लिए हम क्या करते हैं, विभिन्न प्रकार की टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हैं। ठीक है, टेक्नोलॉजी ही आज हमारे जीवन को सुलभ बनाती जा रही है, सहज बनाती जा रही है, आसान बनाती जा रही है। आज आपको कुछ भी चीज़ सर्च करनी होती है, डायरेक्टली गूगल पर सर्च करते हो तुरंत। आज पहले जब रिजल्ट आता था, मैंने तो अपना रिजल्ट ऐसे निकाला नहीं क्योंकि मेरी ज़्यादा एज नहीं है, बिल्कुल आपके साथ का ही हूँ मैं। लेकिन आप, आपके जो सीनियर है, जैसे आपके पापा जी हैं, दादाजी हैं, उनसे पूछो, पहले रिजल्ट न्यूज़पेपर में आता था, सुबह उठ के रोल नंबर ढूंढना पड़ता था। आज एक मिनट में आपका रिजल्ट, रोल नंबर डालो, रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, तो ये सब क्या टेक्नोलॉजी है। उसके बाद दो कीवर्ड हैं, एक एनालॉग सिग्नल है, एक डिजिटल सिग्नल है। ठीक है, एक एनालॉग सिग्नल, एक डिजिटल सिग्नल, इनका यूज हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं इनका मीनिंग बताता हूँ आपको कि एनालॉग सिग्नल क्या होता है और डिजिटल सिग्नल क्या होता है।
देखो, दो तरीके का काम चीज़ें होती हैं। एक तो वो मशीनें होती हैं एनालॉग सिग्नल में, सॉरी मैं एक बार वैसे कॉमनली तरीके से समझाता हूँ। एक तो वो चीज़ें होती हैं, एक वो मशीनें होती हैं जो भौतिक वस्तुओं का मापन करती हैं, भौतिक क्रियाओं का मापन करती हैं, और स्पेशली उन भौतिक क्रियाओं का जिनमें लगातार परिवर्तन होता है। ठीक है, एक वो जो भौतिक क्रियाओं का नहीं बल्कि वो कृत्रिम क्रियाओं का मापन करती हैं। ठीक है, एक साइड भौतिक क्रियाओं का मापन लग, जो लगातार परिवर्तित हो रही हैं। भाई जिस चीज़ में कोई परिवर्तन ही नहीं हो रहा उसका मापन करने की जरूरत है ही कहाँ, उसका एक बार हमने मापन कर लिया और बात खत्म। लेकिन जो रेगुलरली बदलता जा रहा है, अब कुछ और, कुछ सेकंड बाद कुछ और, कुछ मिनट बाद कुछ और, कुछ घंटे बाद कुछ और, उसको मापने की ज़रूरत है। तो दो सिचुएशन बनती है हमारे सामने कि एक तो वो यंत्र या एक वो टेक्नोलॉजी जो उन भौतिक क्रियाओं का मापन करती है जो बिल्कुल रेगुलरली बदलते जा रहे हैं, एक वो टेक्नोलॉजी जो कृत्रिम क्रियाओं का मापन करती है जो रेगुलर बदलते जा रहे हैं। ठीक है, तो यही खेल है एनालॉग और डिजिटल के साथ, बस केवल आपको समझना है। सबसे पहले मैं आपको एनालॉग सिग्नल समझा देता हूँ। देखो, एनालॉग सिग्नल एक निरंतर तरंग है, ठीक है, जो एक समय अवधि में बदलती है। एक डिजिटल सिग्नल एक असतत लहर है जो बाइनरी फॉर्म में जानकारी लेती है। देखो, एनालॉग सिग्नल के बारे में मैं बता देता हूँ आपको। एनालॉग सिग्नल होते हैं जो परिवर्तनशील भौतिक चरों का मापन करते हैं, परिवर्तनशील भौतिक चरों का मापन करते हैं। अब परिवर्तनशील भौतिक चर क्या है? जैसे टेम्परेचर है, टेम्परेचर क्या है? एक भौतिक चर है, लेकिन क्या है वो परिवर्तनशील है। नाइट में कुछ और है, मॉर्निंग में कुछ और है, दोपहर में कुछ और टेम्परेचर रहता है। हवा की गति है, हवा क्या है? एक भौतिक चर है, वो लगातार बदलता रहता है, कभी कितनी स्पीड आ रही है, कभी कितनी स्पीड आ रही है। स्पीडोमीटर है, हमारी गाड़ी के अंदर जो स्पीडोमीटर लगा होता है वो रेस देते ही क्या हो जाता है? बदल जाता है। तो गति क्या है? एक भौतिक इकाई है। क्या है? भौतिक है, भौतिक इकाई है जो लगातार बदलती जा रही है। बरसात को मापने के लिए रेन गेज का उपयोग करते हैं, तो वो भी एक एनालॉग है, क्योंकि बरसात होना क्या है? एक भौतिक क्रिया है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें क्या होती है? एनालॉग सिग्नल है जो भौतिक क्रियाओं का मापन करता है, जो लगातार बदलती रहती हैं। ठीक है, जो एक समय अवधि में बदलती हैं।
एक डिजिटल सिग्नल एक असतत लहर है। सतत और असतत का मतलब है, सतत लहर का मतलब होता है जो बिल्कुल लगातार बदलते जाते हैं। असतत लहर का मतलब है जो लगातार बदलते नहीं है। तो जो डिजिटल सिग्नल है वो एक असतत लहर है, जबकि जो एनालॉग सिग्नल है वो एक सतत लहर है, सतत तरंग है, निरंतर तरंग है। डिजिटल होता है जो बाइनरी फॉर्म में होता है। अब बाइनरी नंबर क्या होता है, बाइनरी फॉर्म क्या होता है, मैं आगे समझाऊँगा। यहाँ पर मैं आपको कुछ शब्दों में बता देता हूँ। देखो, फिलहाल में जो कंप्यूटर समझता है ना, फिलहाल में कंप्यूटर या मोबाइल फ़ोन जिस लैंग्वेज को समझते हैं उसको हम बाइनरी लैंग्वेज बोलते हैं। बाइनरी लैंग्वेज में दो वर्ड आते हैं, एक होता है जीरो और एक होता है एक। हम चाहे इनपुट किसी भी लैंग्वेज में करें, कंप्यूटर केवल जीरो और एक को समझता है। हमारे द्वारा जो भी इंफॉर्मेशन लिखी जाती है वो चाहे किसी भी लैंग्वेज में लिखी जाती हो, कंप्यूटर के द्वारा, ट्रांसलेटर के द्वारा उसे जीरो और एक, जिसको हम बाइनरी कोड बोलते हैं, मोर्स कोड बोलते हैं, उसमें कन्वर्ट किया जाता है। ठीक है, तो जो डिजिटल सिग्नल होता है वो किसमें काम करता है, बाइनरी फॉर्म में काम करता है, बाइनरी कोड में काम करता है, मतलब जीरो और एक के कोड में काम करता है। एनालॉग सिग्नल को साइन, साइन वेव द्वारा दर्शाया जाता है। जो एनालॉग सिग्नल होता है ना, उसको साइन वेव के द्वारा दर्शाया जाता है तथा एक डिजिटल सिग्नल को स्क्वायर तरंगों के द्वारा दिखाया जाता है। देखो, वेव का मतलब यहाँ पर तरंग है, ठीक है। आप ऐसा मत समझना कि कंप्यूटर पढ़ रहे हैं तो वेब का मतलब वेबसाइट है, नो, वेब का मतलब यहाँ पर तरंग है। तो एनालॉग सिग्नल को साइन तरंग द्वारा दर्शाया जाता है, जबकि डिजिटल सिग्नल को स्क्वायर तरंग के द्वारा दिखाया जाता है। एक एनालॉग सिग्नल को आयाम, अवधि, आवृत्ति, चरण के द्वारा वर्णित किया जाता है, जबकि एक डिजिटल सिग्नल को बिट दर, बिट अंतराल द्वारा वर्णित किया जाता है। जो एनालॉग सिग्नल है उसको आयाम, अब आयाम क्या होता है, देखो ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं है, फिजिक्स का टॉपिक है। तरंगों के बारे में बताता हूँ। देखो तरंगें होती हैं कुछ इस तरीके से होती हैं, ठीक है। तो ये जो बीच की डिस्टेंस है ना, इसको हम आयाम कहते हैं, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, आयाम कहते हैं। अब ये ज़्यादा भी हो सकती है, जैसे यहाँ पर क्या है, ये डिस्टेंस कम है तो इन तरंगों के बीच में आयाम कम है। यहाँ पर ये डिस्टेंस ज़्यादा है, मतलब तरंग के बीच में आयाम ज़्यादा है। यहाँ पर ये डिस्टेंस कम है, मतलब तरंग के बीच आयाम कम है, ठीक है। आवृत्ति का मतलब होता है रिपीटेशन और अवधि का मतलब टाइम पीरियड, ठीक है। तो एनालॉग सिग्नल को आयाम, अवधि या आवृत्ति या चरण द्वारा वर्णित किया जाता है, जबकि एक डिजिटल सिग्नल को बिट दर या बिट अंतराल के द्वारा वर्णित किया जाता है।
एनालॉग सिग्नल की कोई निश्चित सीमा नहीं होती। जो एनालॉग सिग्नल होता है ना, उसकी कोई निश्चित सीमा नहीं होती। वो कितनी बार बदल रहा है कोई फिक्स नहीं है, वो कितना हो रहा है कोई फिक्स नहीं है। टेम्परेचर आप हज़ार डिग्री सेल्सियस तक, लाख डिग्री सेल्सियस तक भी कर सकते हो। आप पवन की गति जीरो किलोमीटर से लेकर पाँच सौ किलोमीटर, सात सौ किलोमीटर, हज़ार किलोमीटर, दो हज़ार किलोमीटर तक भी कर सकते हो। क्योंकि जो सुपर साइक्लोन होता है, जो सुपर साइक्लोन का मतलब होता है चक्रवात, जो सुपर साइक्लोन होता है, जो सुपर चक्रवात होते हैं, उसमें हवाओं की गति हजारों किलोमीटर प्रति घंटा होती है। ठीक है, डिजिटल सिग्नल की एक परिसीमित सीमा होती है। एनालॉग सिग्नल की कोई सीमा नहीं होती, जबकि डिजिटल सिग्नल की एक सीमा होती है, अर्थात जीरो और एक के बीच में ही सारी कहानी होती है डिजिटल सिग्नल में। एक एनालॉग सिग्नल एक तरंग के रूप में डेटा संचारित करता है तथा एक डिजिटल सिग्नल बाइनरी फॉर्म या बाइनरी कोड यानी जीरो और एक के रूप में डेटा संचारित करता है। डिजिटल सिग्नल का उद्गम मोर्स कोड के रूप में देखा जाता है। ठीक है, देखो जो डिजिटल सिग्नल है उसको आप मोर्स कोड भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? मोर्स कोड भी कह सकते हैं, इसको मोर्स कोड भी कह सकते हैं। एनालॉग सिग्नल एक तरंग के रूप में डेटा संचारित करता है, एक तरंग के रूप में डेटा ट्रांसफर करता है तथा एक डिजिटल सिग्नल एक बाइनरी कोड मतलब जीरो और एक के रूप में डेटा ट्रांसफर करता है। एनालॉग सिग्नल के द्वारा भौतिक परिमाप जैसे तापमान है, वर्षा है, हवा की गति है, गाड़ी की स्पीड है। पेट्रोल पंप के ऊपर जब आप पेट्रोल भराने के लिए जाते हो तो वहाँ पर जो मशीन लगी हुई होती है जो मापती है कि आपकी गाड़ी में कितना, सौ रुपये में कितना पेट्रोल डल रहा है, ठीक है, या आप एक लीटर पेट्रोल डला रहे हो तो वो एक लीटर पेट्रोल को मापती है, क्या हमें दिखाती है कि इसकी रेट क्या हुई टोटल, एक लीटर पेट्रोल कितने रुपए का डला है, ठीक है, कितना डला है, ये सारी कैलकुलेशन दिखाती है। तो जो पेट्रोल पंप पर जो मशीन लगी हुई होती है पेट्रोल डालने में, वो भी क्या होती है, एक एनालॉग मशीन होती है, एनालॉग सिग्नल पर आधारित होती है। एनालॉग के उदाहरण है जैसे थर्मामीटर है, एनीमोमीटर है, रेन गेज है, पेट्रोल पंप पर लगी मशीन है, स्पीडोमीटर है। स्पीडोमीटर अपनी गाड़ियों में लगा होता है जो हमें स्पीड बताता है, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रही है, सौ चल रही है, डेढ़ सौ चल रही है। डिजिटल मीडिया के उदाहरण है जैसे कंप्यूटरीकृत डाटा आदि। अब उसके बाद आता है तुल्यकालिक सिग्नल और अतुल्यकालिक सिग्नल। इन दोनों कीवर्डों को समझना भी बहुत जरूरी है। देखो तुल्यकालिक और अतुल्यकालिक, इन दोनों को हम कम्युनिकेशन में भी पढ़ेंगे। जब मैं आपको कम्युनिकेशन पढ़ाऊंगा तो वहां पर भी ये दोनों शब्द आएंगे, लेकिन यहाँ पर भी मैं बता देता हूँ। देखो तुल्यकालिक का मतलब होता है एक निश्चित समय में घटित होना।
अतुल्यकालिक का मतलब होता है एक निश्चित समय में घटित होना जरूरी नहीं है, बस केवल इतना सा अंतर है। तुल्यकालिक हमें बता रहा है कि जो घटना है ना वो एक निश्चित समय में घटित हो रही है। अतुल्यकालिक हमें बता रहा है कि जरूरी नहीं है कि वो घटना केवल एक निश्चित समय में ही घटित हो। यदि आप लाइव पढ़ रहे हो मेरे से, मैं आपको दो तरीके से पढ़ाता हूँ, एक मैं रिकॉर्डेड क्लास देता हूँ, एक मैं लाइव क्लास देता हूँ। कल से मैं डिसीजन ले लूँ बाई चांस कि भाई अब मैं रिकॉर्डेड क्लास नहीं दूंगा, आपको केवल लाइव क्लास मिलेंगी, तो लाइव क्लास मिलेगी। केवल मैं ये कह दूं कि आपको केवल और केवल मेरी लाइव क्लास मिलेंगी, तो आप मेरे से पढ़ना चाहोगे तो बिल्कुल फिक्स उसी टाइम पर आप अवेलेबल होंगे जिस टाइम मैं पढ़ाऊंगा। यदि आप जैसे सपोज डेट में साढ़े दस से बारह बजे तक केवल लाइव पढ़ाऊं, तो आप यदि मेरे से पढ़ना चाहते हैं तो आपको साढ़े दस से ग्यारह बजे के बीच में हंड्रेड परसेंट अवेलेबल होना होगा, अदरवाइज आप मेरे से नहीं पढ़ पाओगे। दूसरा होता है, मैंने कह दिया कि आपको मैं रिकॉर्डेड क्लास दे दूंगा, तो अब मैंने सपोज डेट दस बजे अपलोड कर दी, कोई उसको ग्यारह बजे देख रहा है, कोई उसको बारह बजे देख रहा है, कोई उसको तेरह बजे देख रहा है, कोई उसको दूसरे दिन देख रहा है, कोई उसको परसों के दिन देख रहा है। कभी भी देखो, कोई ज़रूरी नहीं है कि भाई उसी टाइम लाइव आओ, ठीक है। तो जो तुल्यकालिक होता है ना, उसमें घटना एक निश्चित समय में घटित होती है और सेंडर और रिसीवर, प्राप्तकर्ता और भेजने वाले, दोनों का उसी निश्चित समय में अवेलेबल होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। दूसरा होता है अतुल्यकालिक। अतुल्यकालिक में जो घटना होती है ना, वो एक निश्चित समय में घटित नहीं होती। अतुल्यकालिक में सेंडर और रिसीवर दोनों का एक निश्चित समय में अवेलेबल होना भी जरूरी नहीं है। तुल्यकालिक इसमें घटना एक निश्चित समय में घटित होती है। घटना घटित होने के समय प्रेषक एवं प्राप्तकर्ता का एक निश्चित समय में उपस्थित होना जरूरी होता है। आप अपनी गर्लफ्रेंड से वीडियो कॉल कर रहे हो, ठीक है, आपने डिसाइड किया मैं मेरी अपनी जानू सोना मोना टोना बाबू से वीडियो कॉल करूं, उसका फेस देखूं मैं, उसकी स्माइल देखूं मैं, ठीक है, आपने वीडियो कॉल किया, तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि चलो मैंने वीडियो कॉल किया वो उस टाइम अवेलेबल नहीं है। क्या आप ऐसे वीडियो कॉल कर सकते हो कि आपने कॉल किया, उसने आपको कॉल अटेंड नहीं किया, तो क्या आप वीडियो कॉल कर सकते हो? ऐसे नहीं कर सकते हैं। आप अपने जानू सोना मोना टोना से वीडियो कॉल कैसे कर सकते हो? जब आप वीडियो कॉल करो उसी टाइम वो आपकी वीडियो कॉल को एक्सेप्ट करे, फिर आप दोनों बातें करो, ठीक है, तो ही हो पाएगी ना भाई, तभी हो पाएगी वीडियो कॉल कि जब आपने कॉल किया, जैसे सपोज that आपने अब भी कॉल किया, अब भी उसने आपका कॉल अटेंड किया और आपने अपनी प्यार की मन तन की जो बातें थी, रोमांस की जो बातें थी, वो चालू कर दी।
ठीक है। यदि ऐसा होता कि आपने वीडियो कॉल किया लेकिन उसने एक्सेप्ट नहीं किया, तो क्या आपकी बातें हो पाएंगी? नहीं हो पाएंगी। तो जो वीडियो कॉल हो रही है, व्हाट्सएप वीडियो कॉल हो रही है, या फिर या जूम पर जो क्लासेज हो रही हैं, या फिर जूम पर जो कॉलिंग हो रही है, ये सारा सब कुछ किसका उदाहरण है? तुल्यकालिक का उदाहरण है। किसका? तुल्यकालिक का। यदि मैं सपोज that class में पढ़ाऊँ ऑफलाइन, आप मेरे से ऑफलाइन पढ़ने के लिए आ रहे हो मेरी कोचिंग में, ठीक है, तो वहाँ पर भी कैसा होगा? तुल्यकालिक होगा। यदि आपको मेरी क्लास लेनी होगी, यदि आपको मेरे से पढ़ना होगा, तो आपको बिल्कुल एक निश्चित समय पर अवेलेबल होना जरूरी होगा। यदि मैं आपको 10 से 11 बजे तक पढ़ा रहा हूँ ऑफलाइन कोचिंग में, तो आपको बिल्कुल 10 से 11 बजे ही पहुँचना पड़ेगा। ये सब क्या है? तुल्यकालिक के उदाहरण है। अतुल्यकालिक में क्या होता है? घटना एक निश्चित समय में घटित नहीं होती, उसमें प्राप्तकर्ता और प्रेषक दोनों का एक निश्चित समय में उपस्थित होना भी जरूरी नहीं है। जैसे आपने अपने सोना मोना टोना बाबू से क्या किया? वीडियो बनाया, वीडियो रिकॉर्ड किया अपना और उसके पास भेज दिया कि जान क्या हाल है, मैं तेरे को बहुत मिस कर रहा हूँ, you are looking awesome, you are my जान, you are my heart. जो भी बातें थी वो आपने रिकॉर्ड करके वीडियो रिकॉर्डिंग की और उसके पास भेज दिया। आपके सोना मोना टोना ने आपके वीडियो देखा, वो इमोशनल हो गई, भावनाओं में खो गई, उसके अंदर प्यार जग गया, रोमांच आ गया। उसने तुरंत रिप्लाई दिया लव you to my बाबू, उसने किस भी दे दिया। बहुत सारी उसने अपनी जो भी फीलिंग थी वो सारी सारी वापस एक वीडियो बना के और भेज दी। तो यहाँ पर सपोज that आपने अपना वीडियो रिकॉर्ड करके भेजा दस दस पर, उसने अपना वीडियो रिकॉर्ड करके भेजा बारह दस पर, दो घंटे का अंतर हो सकता है, दो दिन का भी अंतर हो जाए, हो सकता है दो मिनट का भी अंतर हो जाए। तो ये क्या है? अतुल्यकालिक, क्योंकि इस सिचुएशन में प्रेषक मतलब आपका प्राप्तकर्ता मतलब आपकी जानू सोना मोना टोना, उसका एक निश्चित समय पर अवेलेबल होना जरूरी नहीं है। जब टाइम मिले तब रिप्लाई दे। ये उदाहरण है अतुल्यकालिक का, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया? एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ प्यारे साथियों। अब मैं आपको पढ़ाता हूँ कंप्यूटर के बारे में। सबसे मेन कहानी है कंप्यूटर की। देखो कंप्यूटर, कंप्यूटर शब्द है जो लैटिन भाषा के कंप्यूट से बना है। किससे बना है? कंप्यूट से। कंप्यूटर शब्द लैटिन भाषा के कंप्यूट से बना है, जिसका मतलब होता है गणना करना, कैलकुलेशन करना। जो कंप्यूटर शब्द है वो लैटिन भाषा के कंप्यूटर से बना है, जिसका अर्थ होता है गणना करना या कैलकुलेशन करना। कंप्यूटर को हिंदी में संगणक कहते हैं। अब आप बोलोगे कि सर ये ऐसे शब्द क्यों बता रहे? भाई आता है ऐसा क्वेश्चन। राजस्थान यूनिवर्सिटी का पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम हुआ, उसमें आया ऐसा क्वेश्चन।
यह अभिकल्प यंत्र है, प्रोग्रामेबल मशीन है ये। जो कंप्यूटर है वो क्या है, एक प्रोग्रामेबल मशीन है, मतलब एक अभिकल्प, अभिकल्प यंत्र है जो क्या करता है, प्रोग्राम को कैलकुलेट करने का काम करता है, प्रोग्राम को संचालित करने का काम करता है, प्रोग्राम को चलाने का काम करता है। इसलिए इसका अन्य नाम भी अभिकल्पित भी है। कुछ कुछ किताबों में कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा की कंप्यूटर से भी बताई गई है, लेकिन यदि प्रश्न में कंप्यूटर और कंप्यूटर और कंप्यूट दोनों ऑप्शन आते हैं तो सही उत्तर कंप्यूट होगा। ध्यान रहे, देखो मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि कंप्यूटर शब्द है जो एक लैटिन भाषा के कंप्यूट शब्द से बना हुआ है, लेकिन आपको बहुत सारी किताबों में देखने को मिलेगा कि कंप्यूटर शब्द है जो लैटिन भाषा के कंप्यूटर से मिलकर बना है। ठीक है, अब आपके दिमाग में आया कि भाई कंप्यूटर शब्द कंप्यूटर से बना है या कंप्यूट से बना है। ठीक है, कंप्यूट से बना है या कंप्यूटर से बना है। आपके दिमाग में आएगा कि भाई कंप्यूटर शब्द है जो लैटिन भाषा के कंप्यूटर से बना है या कंप्यूट से बना है। यदि ऑप्शन अलग-अलग आते हैं, जहाँ पर कंप्यूटर अवेलेबल नहीं है, कंप्यूटर अवेलेबल है तो ये सही होगा। यदि ये अनअवेलेबल है, ये अवेलेबल है तो ये सही होगा। लेकिन यदि ऑप्शन ए ये है, ऑप्शन बी ये है, तो इस सिचुएशन में आपको कंप्यूट करना होगा, न कि कंप्यूटर। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो यदि कंप्यूटर और कंप्यूटर, कंप्यूट और कंप्यूटर दोनों ऑप्शन में होते हैं तो उस सिचुएशन में आपको कंप्यूट शब्द को सही करना होगा। ठीक है, कंप्यूटर एक विद्युतीय यंत्र। कंप्यूटर क्या है, एक विद्युतीय यंत्र है जो गणना करने के लिए उपयोग में आता है। कंप्यूटर क्या है, एक विद्युतीय यंत्र है जो गणना करने में प्रयोग लिया जाता है। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं थोड़ा सा आगे चलकर।
और अब हम यहाँ पर पढ़ रहे थे, देखो मैंने आपको पहले भी बताया था, अभी भी बता रहा हूँ, कंप्यूटर शब्द लैटिन भाषा के कंप्यूट और कंप्यूटर दोनों से मिलके बना हुआ है। क्योंकि कुछ बुकों में पढ़ोगे तो वहाँ पर कंप्यूटर लिखा हुआ है और कुछ बुकों में पढ़ोगे तो आपको कंप्यूट लिखा मिला होगा। देखो जो यहाँ पर क्या है, एक थोड़ी सी मैं बता देता हूँ, के वी एस मदान देख लो, चाहे ऑक्सफोर्ड देख लो, चाहे दृष्टि I S देख लो, आ, नहीं दृष्टि में इसमें अरिहंत वाली में नहीं, अरिहंत वाली में तो कंप्यूटर लिखा हुआ है कि कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति कंप्यूटर से हुई है, लैटिन भाषा के कंप्यूटर से हुई है। लेकिन यदि आप बात करोगे के वी एस मदान का या फिर ऑक्सफोर्ड का, तो उसमें लिखा हुआ है कि कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति कंप्यूटर शब्द से हुई है। ठीक है, और उसमें उन्होंने आगे भी लिखा है कि जिसका मतलब होता है गणना करना। ठीक है, के वी एस मदान ने और ऑक्सफोर्ड वाले ने क्या बता रखा है कि कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के कंप्यूटर शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है गणना करना।
और जब आप गूगल से ट्रांसलेट करोगे ना तो कंप्यूटर कोई शब्द ही नहीं है। क्या है शब्द? कंप्यूट। और कंप्यूट का मतलब क्या होता है? गणना करना होता है। ठीक है, जब आप गूगल पर भी सर्च करोगे तो अभी आपको यही देखने को मिलेगा, कंप्यूट ही देखने को मिलेगा, कंप्यूटर नहीं मिलेगा। ठीक है, तो मैंने आपको कल दोनों कंडीशन समझाई थी। यदि ऑप्शन में दोनों आते हैं, कंप्यूटर भी आता है कंप्यूट भी आता है, तो आपको कंप्यूट करना है आपके आंसर को बिल्कुल सही करने के लिए। कंप्यूटर एक विद्युतीय यंत्र है, कंप्यूटर क्या एक इलेक्ट्रिक मशीन है, लाइट से चलने वाली मशीन है, जो गणना करने में प्रयोग में आता है। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो उपयोगकर्ता से डेटा और निर्देशों के रूप में इनपुट प्राप्त करता है। एक बार इनपुट डेटा प्राप्त होने के बाद यह डेटा की प्रोसेसिंग शुरू कर देता है और उपयोगकर्ता के निर्देशानुसार हमें आउटपुट प्रदान करता है। कंप्यूटर क्या एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो हमारे से, हम क्या करते हैं, हमें कोई काम करवाना है, सपोज that हमें एक जोड़ बाकी करवाना है, ठीक है, हम क्या करेंगे, सबसे पहले कंप्यूटर खोलेंगे, उसमें हम कैलकुलेटर खोलेंगे, उसमें हम क्या करेंगे, हमारी जो डिजिट्स हैं, हमारी जो संख्या है, उनको हम वहाँ पर टाइप करेंगे। सपोज that हमने टाइप कर दिया 96 plus ninety four plus ninety eight plus twenty four plus five fifty three। हमने क्या किया, उसको, उसको क्या किया, हमने संख्याओं को लिखा, उसको हमने डाटा दे दिया। अब हमें जोड़ना है, घटाना है, बाकी करना है, तो हमने हर संख्या के साथ जैसे 14 प्लस पंद्रह प्लस सोलह प्लस बीस प्लस तीस प्लस पचास प्लस नब्बे माइनस इक्यासी गुणा सौ भाग पचास, हमने इस तरीके से एक कॉम्प्लेक्स जिसमें चारों की चारों जोड़ बाकी गुना भाग ऐड करके हमने उसको एक संख्या दे दी। ठीक है, हमने डाटा दे दिया संख्या के रूप में, हमने उसको निर्देश दे दिया प्लस माइनस गुणा भाग के रूप में। कंप्यूटर ने क्या किया, हमारे डाटाओं को और हमारे निर्देशों को क्या किया, उसने एक्सेप्ट किया और उसने तुरंत जैसे हमने एंटर पर क्लिक किया तुरंत उसने प्रोसेसिंग चालू कर दी और विद इन कुछ सेकंड हमें वो अपना जो फीडबैक था वो हमें उसने दे दिया, मतलब उसने हमें आउटपुट दिखा दिया। ठीक है, तो कंप्यूटर क्या करता है, उपयोगकर्ता से डाटा लेता है, निर्देश लेता है, खुद उनकी प्रोसेसिंग करता है और फिर तुरंत वो अपना आउटपुट दे देता है। देखो, डाटा इनपुट हुआ, इनपुट होने के बाद प्रोसेस हुआ, उसके बाद आउटपुट मिल गया। कंप्यूटर के तीन बुनियादी कार्य होते हैं, इनपुट करना, प्रोसेस करना और आउटपुट देना। सबसे पहले इनपुट का काम होता है, उसके बाद प्रोसेसिंग का काम होता है, फिर आउटपुट का काम होता है। कंप्यूटर को इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मशीन भी कहते हैं। जो कंप्यूटर है उसको हम इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मशीन भी कहते हैं, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन का क्या करता है, प्रोसेस करता है। क्या करता है, इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करता है।
कंप्यूटर की परिभाषा। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जिसका उपयोग गणना, प्रक्रिया, यांत्रिकी, अनुसंधान, शोध आदि में किया जाता है। कंप्यूटर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का एक संयोजन है। संयोजन का मतलब होता है कि उसको आप समुच्चय भी बोल सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप दोनों शब्द यूज कर सकते हो, यहाँ पर आप समो <coughs> संयोजन भी और यहाँ पर आप समुच्चय भी, दोनों शब्दों का यूज कर सकते हो कि जो कंप्यूटर है वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों का क्या है, एक संयोजन है, दोनों का क्या है, एक समुच्चय है। मतलब कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों से मिलकर बना है। आप हार्डवेयर, केवल हार्डवेयर से भी कंप्यूटर नहीं बना सकते, तो केवल आप सॉफ्टवेयर से भी कंप्यूटर नहीं बना सकते, ठीक है। भाई आपके शरीर में पूरे अंग हैं लेकिन आप में ज्ञान नहीं है, बुद्धि नहीं है, तो क्या आपका शरीर काम कर सकता है? नहीं करेगा। बहुत सारे लोग पैरालिसिस हो जाते हैं, उनका ब्रेन हेमरेज हो जाता है, जैसे बहुत सारे कैंडिडेटों का ब्रेन हेमरेज हो जाता है, मतलब उनका दिमाग मर जाता है। वो जिंदे रहते हैं लेकिन वो काम कुछ भी नहीं करते, अपनी सारी जो एक्टिविटी है उनकी ऑलवेज होती रहती है, जैसे फ्रेश होने की एक्टिविटी उनको पता ही नहीं चलता, होता रहता है काम, ठीक है। तो क्या वो एक इंसान है? नहीं है। वो इंसान कब है? जब उसको पता है कि उसको क्या काम कब करना है, कौन सा काम कब करना है, कैसे करना है, ठीक है। कंप्यूटर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का एक संयोजन है जो डेटाओं को का सूचना में परिवर्तित करता है। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार कंप्यूटर एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। कंप्यूटर क्या है? एक स्वचालित, स्वचालित का मतलब है अपने आप चलने वाली इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो अनेक प्रकार की तर्कपूर्ण व गणनाओं के लिए प्रयोग किया जाता है। कंप्यूटर डाटा को केवल प्रोसेस ही नहीं करता बल्कि यह डाटा को रिट्रीव भी करता है, रिट्रीव भी करता है। ध्यान रखना कि जो कंप्यूटर है ना वो डाटाओं को प्रोसेस करने का ही काम नहीं करता, उनको रिट्रीव करने का भी काम करता है। अर्थात जब भी जैसी भी आवश्यकता हो तब डाटा को इसकी मेमोरी से बाहर निकालकर प्रयोग भी किया जा सकता है। देखो रिट्रीव का मतलब क्या होता है? रिट्रीव का मतलब होता है उसको दोबारा से उपयोग करना। आपने कंप्यूटर को इनपुट दे दिया लेकिन आप चाहते हो कि उन डाटाओं को हम दोबारा से स्टोर करें, हम अपने पास ले उन डाटा को, ले सकते हो भाई, उनको आप दोबारा से देख सकते हो आप, ठीक है। आप उनको दोबारा से मॉडिफाई मॉडिफाई करके फिर आप उनकी प्रोसेसिंग करवा सकते हो। इसको बोलते हैं रिट्रीव करना। रिट्रीव का मतलब है कि आपने कंप्यूटर को निर्देश भी दे दिए, डाटा भी दे दिया, उसने आपका जो प्रोसेसिंग था वो कंप्लीट कर दिया, आपको आउटपुट दे दिया, लेकिन बाद में आपको लगा कि यार मेरे को कुछ बदलाव करना चाहिए था, कंप्यूटर आपको दे देगा ऑप्शन कि करो भाई बदलाव, जो भी करना है वो करो, फिर दो मेरे को, फिर मैं करता हूँ अपना काम, ठीक है। इसको बोलते हैं रिट्रीव करना।
कंप्यूटर का विकास, भाई आपका भी विकास हुआ है। हम एक वानर की क्या माने जाते हैं, पूर्वज हमारा वानर था, जिसको हम वो बोलते हैं ना चिंपैंजी, हम चिंपैंजी फैमिलीज हैं। देख लेना, यदि आपकी पूंछ है तो समझो अब भी आप केवल चिंपैंजी फैमिली में जी रहे हो, अब भी आप मानव नहीं बने हो, ठीक है। किसी की पूंछ बढ़ रही हो तो जो अपेंडिक्स का ऑपरेशन करवाते हैं, अपेंडिक्स क्या है? अपेंडिक्स वो पूंछ ही हमारी, ठीक है। कभी-कभी किसी की जो अपेंडिक्स वो बढ़ने लग जाती है, पूंछ बढ़ने लग जाती है, उसमें वानर सेना का गुण आने लग जाता है, ठीक है। चिंपैंजी जाग जाता है उसका कि भाई ये वो मैं हूँ तेरे अंदर, तू कैसे धमाल मचा रहा है इस दुनिया में, ठीक है। पूंछ बढ़ना चालू कर देती है, फिर दर्द होता है, फिर अपेंडिक्स का ऑपरेशन करवा के आते हैं, ठीक है। अपेंडिक्स के ऑपरेशन में क्या होता है, उस पूंछ को काट के ऊपर से बांध दिया जाता है कि अब तू बढ़ कैसे बढ़ेगी। फिर भी वो निकम्मी है कि यार तू मेरे को दबाया, अंदर हनुमान जी वानर सेना बैठी हुई है हनुमान जी की, वो बोले कि चल भाई हट, हम निकलते हैं फिर से। चिंपैंजी बैठा होता है अंदर, ठीक है। तो हम कंप्यूटर का विकास पढ़ते हैं। भाई हर एक चीज़ का विकास होता है, डायरेक्टली तो कोई इस दुनिया में आया नहीं। हम ही देख लो मॉडिफाई होते जा रहे हैं। आपके दादा परदादा देखे होंगे, देखो मैं आपको मॉडिफिकेशन दिखाता हूँ। आपसे पहले की एज देखो, जो पूर्वज थे आपके पापा जो ताऊ जी हैं उनकी एज के बच्चे देखो, उनकी एज के कैंडिडेट देखो। बहुत सारे लोग ब्लैक कलर के भी होंगे, काले होंगे, बहुत सारे गोरे होंगे, बहुत सारे मीडियम कलर के होंगे, ठीक है। आपकी एज में ब्लैक कलर वाले लोगों की संख्या कम हो गई थी, और आज देखो, आज आपको कभी बाई चांस पहली बात तो देखने को मिलेगा ही नहीं। आज आप नए बच्चे देखो, एक भी बच्चा आपको ब्लैक कलर का नहीं दिखाई देगा जिसका कलर काला हो, एक भी बच्चा मैंने अभी तक नहीं देखा। ये मैंने नोट किया स्पेशली, तब बताया मैंने यहाँ पर। मानव का क्या हो रहा है, विकास हो रहा है। पहले की तुलना में आजकल तेज बुद्धिजीव पैदा हो रहे हैं, इतने सुपर टैलेंटेड पैदा हो रहे हैं बच्चे, उनको कुछ नहीं पता, छोटे छोटे बच्चे उनको कुछ नहीं पता, लेकिन वो सारी चीज़ें चला रहे हैं। यहाँ तक कि मोबाइल नंबर लगाकर कॉल भी कर रहे हैं, जबकि अभी तक वो स्कूल में गए नहीं। फर्राटेदार इंग्लिश बोल रहे हैं, स्कूल में गए नहीं वो। मॉडिफिकेशन हो रहा है बच्चों का, ठीक है, नए नए वेरिएंट आ रहे हैं। तो कंप्यूटर का आविष्कार सर्वप्रथम अबिकस नामक एक डिवाइस का आविष्कार हुआ था। सबसे पहले एक डिवाइस बनी थी जिसका नाम था अबिकस। अबिकस को सोरोबान के नाम से भी जाना जाता है, सोरोबान, ठीक है। सबसे पहले एक अबिकस नामक डिवाइस का आविष्कार हुआ। अबिकस को हम सोरोबान के नाम से भी जानते हैं। इस डिवाइस की मदद से बिना कॉपी पेन या कैलकुलेटर के गणितीय क्रियाओं को जोड़ बाकी गुणा भाग किया जाता था, ठीक है। देखो अबेकस, सबसे पहले एक अबेकस, सबसे पहले ये क्वेश्चन भी आ चुका है और आ भी सकता है, अबेकस क्या है। कंप्यूटर का सबसे पहला, सबसे पहला कंप्यूटर कौन सा था, तो ये आपको पता होना चाहिए जब आप भाई कंप्यूटर पढ़ रहे हो, आप कंप्यूटर का जो पहला कंप्यूटर था उसके बारे में नहीं जानते तो फिर आपका पढ़ना धिक्कार है। जैसे मैं इंसान हूँ, मेरे को पता है कि मैं चिंपैंजी की फैमिली से हूँ, मैं नहीं, आप सोच रहे हो कि सर चिंपैंजी है, भाई तुम भी हो, ठीक है। और स्पेशली आप देखना, आपके यदि पूंछ पीछे की साइड होती है अपेंडिक्स, यदि आपके पूंछ है तो समझो आप अब भी केवल वानर सेना में जी रहे हो, आप चिंपैंजी वाली लाइफ आपकी अब भी, ठीक है। तो एक बार ट्राई कर लेना, पूंछ तो नहीं है आपकी, वरना फिर बाद में आप जंपिंग करना भी चालू कर दोगे, एक दीवार मकान से दूसरी दीवार, दूस-, एक मकान से फिर दूसरी दीवार, एक मकान से फिर दूसरी दीवार, ऐसे दस दस फीट की लंबी जंपिंग करोगे, दस दस फीट क्या है, बीस बीस तीस तीस फीट की। तो अबेकस क्या था? अबेकस सबसे पहला कंप्यूटर था, और जो पहला कंप्यूटर था ना वो केवल जोड़ना, बाकी करना, गुणा करना और भाग करने का ही काम करता था, ठीक है। जोड़, बाकी, गुणा, भाग करने का काम करता था, ठीक है। तो जो पहला कंप्यूटर था वो अबेकस था, जो केवल कैलकुलेट करने का ही काम करता था, जो कि सोरोबान के नाम से जाना जाता था, ठीक है। किसके नाम से? सोरोबान के नाम से। 1822 में पास्कल या पास्कलाइन डिवाइस का निर्माण हुआ, जिसका उपयोग केवल जोड़ने घटाने के लिए किया जाता था, इसलिए पास्कलाइन को एडिंग मशीन भी कहा जाता है। उन्नीस सौ बा-, अट्ठारह सौ बाईस में फिर से एक नई मशीन बन गई जिसका नाम था पास्क, पास्कल या पास्कलाइन, ठीक है। 1822 में फिर से एक नई मशीन बन गई जिसका नाम था पास्कल या पास्कलाइन। और पास्कल पास्कलाइन केवल एक ऐसी मशीन थी जिसका उपयोग जोड़ने और घटाने के लिए किया जाता था, ठीक है। इसलिए पास्कलाइन या पास्कलाइन मशीन को क्या कहने लग गए? एडिंग मशीन कहने लग गए। एडिंग कंफ्यूज मत होना, ऐड का मतलब होता है जोड़ना और एडिंग का मतलब वो जोड़ने वाली मशीन। मेरे को आज भी याद है, आज भी मेरी अंग्रेजी कमज़ोर है, पहले भी मेरी कमज़ोर थी, ठीक है, लेकिन आज थोड़ी सी सही हो गई, मतलब उन्नीस बीस का अंतर हुआ है, ज़्यादा अंतर नहीं हुआ। पहले जब एट्थ क्लास तक था, टेंथ तक इंग्लिश मीडियम मतलब इंग्लिश पढ़ाते थे, लेकिन टीचर ऐसे खुद ऐसे थे पढ़ाने वाले जो खुद पहले इंग्लिश पढ़ के आते थे चैप्टर को, फिर हर लाइन के नीचे उसका हिंदी मीनिंग लिख कर लाते थे, पूरी किताब को रंग कर लेके आते थे खुद, फिर हमें पढ़ाते थे। तो खुद आप सोच सकते हो हम उन टीचरों के साथ पढ़े हुए हैं। तो उस टाइम क्या होता था, कमिंग, जैसे जहाँ पर भी रहा शब्द आ रहा है ना, रहा, क्योंकि हमें कंटिन्यू टेंस पढ़ाया गया था जिसमें कहा गया था कि इज़ एम आर, ये यदि किसी भी सेंटेंस के लास्ट में रहा रही आ रहा है तो आप इज़ एम आर लगा दो। तो मैं कमिंग इज लगा दिया, कम कमिंग, बैक बैकिंग, हर शब्द के पीछे जोड़ देते थे। जहां पर रहा आ रहा है ना, हर शब्द के पीछे, चाहे वो रहा था, चाहे वो रही है, चाहे वो रहा होगा। हमें तो केवल इज एम आर का पता था, बस आगे डिपेंड करता था कि इज एम आर किसके साथ लगाना है, ही सी, बस इसके अकॉर्डिंग चलते थे, हिज हर। तो ऐसी धुआंधार इंग्लिश थी, ठीक है। तो ऐसे ध्यान रखना है आपको। चार्ल्स बेबेज द्वारा एनालिटिकल इंजन का आविष्कार किया गया। चार्ल्स बेबेज नाम के एक विद्वान थे, बेबेज, बेबी शब्द नहीं है, ध्यान रखना कभी आपको तेरी बेबी शब्द आ गया है, नहीं नहीं, बेबेज है, बेबेज। आज आप, आज से आप भी अपने सोना बोना टानू को बेबेज नाम से बुला सकते हो, Babbage please come. Charles Babbage द्वारा एनालिटिकल इंजन का आविष्कार किया गया। यह मशीन पूर्णतः स्वचालित थी। स्वचालित का मतलब वो ऑटोमेटिक थी तथा गणितीय क्रियाओं को बड़ी सरलता से हल करती थी। इस मशीन की गति 60 गणनाएं प्रति मिनट थी। चार्ल्स बेबेज का कंप्यूटर का जनक भी कहा जाता है। चार्ल्स बेबेज द्वारा क्या किया गया? एनालिटिकल इंजन का आविष्कार किया गया। जो एनालिटिकल इंजन था ना, वो एक ऐसी मशीन थी जो अपने आप चलती थी, स्वचालित थी, गणितीय क्रियाओं को बहुत ही आसानी के साथ करती थी। इस मशीन की जो स्पीड थी वो 60 गणनाएं प्रति सेकंड थी। चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। उसके बाद में आ गया mark first computer. Doctor Howard A Aiken और ने sorry doctor Howard A Aiken ने आईबीएम के साथ मिलकर एक स्वचालित गणना करने वाली मशीन को विकसित किया। मार्क फर्स्ट क्या थी? एक कंप्यूटर था मार्क फर्स्ट, जिसको विकसित किसने किया था? डॉक्टर हॉवर्ड ए अल्किन ने। डॉक्टर हॉवर्ड ए अल्किन द्वारा मार्क फर्स्ट नामक एक स्वचालित कंप्यूटर मशीन का निर्माण किया गया, एक कंप्यूटर को विकसित किया। मार्क फर्स्ट दुनिया का पहला विद्युत यांत्रिक कंप्यूटर था, क्योंकि इसमें विद्युत एवं यांत्रिक दोनों प्रकार के उपकरण लगे हुए थे। ठीक है, मार्क फर्स्ट था जो दुनिया का एकमात्र पहला ऐसा कंप्यूटर था जिसमें विद्युत और यांत्रिक दोनों चीजें लगी हुई थी, दोनों उपकरण लगे हुए थे, उसमें इलेक्ट्रिक और यांत्रिक दोनों तरीके की डिवाइस लगी हुई थी। इसके द्वारा जोड़ बाकी गुणा भाग का काम किया जाता था। N A N I A C A E N I A C ENIAC. ENIAC की फुल फॉर्म याद करो सबसे पहली बात तो। इलेक्ट्रॉनिक, ए का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक, एन का मतलब है न्यूमेरिकल, आई का मतलब है इंटीग्रेटर, ए का मतलब है एंड और सी का मतलब है कंप्यूटर। ठीक है, ध्यान से दोबारा सुनना। ई का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक, एन का मतलब है न्यूमेरिकल, आई का मतलब है इंटीग्रेटर, ए का मतलब है एंड और सी का मतलब है कंप्यूटर। ठीक है, ENIAC electronic numerical integrator and computer. यह पहला आम उद्देश्य इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। यह पहला एक ऐसा कंप्यूटर था जिसका बिल्कुल आम उपयोग किया जा सकता है, हर कोई के उपयोग करने वाला पहला ये कंप्यूटर था। ठीक है, तो जो एनिएक है ये एक पहला आम उद्देश्य इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। यह एक पूर्ण ट्यूरिंग वाला डिजिटल कंप्यूटर था। क्या था? यह एक पूर्ण ट्यूरिंग वाला डिजिटल कंप्यूटर था जिसे संगणना की संपूर्ण समस्याओं के समाधान के लिए पुनः प्रोग्रामित किया जा सकता है। ठीक है, जो एनिएक है ये क्या था? एक ऐसा ट्यूरिंग वाला डिजिटल कंप्यूटर था। क्या था? पूर्ण ट्यूरिंग वाला डिजिटल कंप्यूटर था जिसे संगणना की संपूर्ण समस्याओं के समाधान के लिए, संगणना मतलब होता है काउंटिंग, तो जो एनिएक कंप्यूटर था इसे गणना की संपूर्ण समस्याओं, गणना से संबंधित संपूर्ण समस्याएँ या जितनी भी समस्या थी आपकी, कोई भी समस्या हो सकती है, क्योंकि एनिएक से जो पहले के कंप्यूटर थे वो केवल जोड़ बाकी गुना भाग के लिए काम करते थे, लेकिन जो एनिएक कंप्यूटर था ना वो आपकी कैसे भी समस्या हो, हर समस्या को समाधान कर देता था। वो आपकी कैसे भी समस्या हो, एक्स वाई जेड। ठीक है भाई, आज जो कंप्यूटर ना उससे तो बहुत लो लेवल का कंप्यूटर था, आज तो आप चाहो जो करा सकते हो, लेकिन पहले के लोगों को पता भी नहीं था कंप्यूटर के बारे में, इसलिए वो कुछ कुछ लिमिटेड काम करवाते थे उससे और वो सारे काम वो कर देता था। ठीक है, तो पहला आम उद्देश्यों को पूरा करने वाले, अपने सामान्य जीवन के जो भी उद्देश्य हैं उनको पूरा करने वाला पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था मार्क फर्स्ट। ठीक है, ये आपको पता होना, सॉरी एनिएक, मार्क फर्स्ट नहीं एनिएक। एनिएक एक पहला ऐसा कंप्यूटर था जो हमारे दैनिक जीवन के जितने भी सामान्य उद्देश्य हैं उनकी पूर्ति करता था। ठीक है, तो एनिएक हमारे आम जीवन या हमारे सामान्य जीवन के जितने भी उद्देश्य थे, जितनी भी समस्याएँ थी, उन सभी को समाध, उन सभी का समाधान करने वाला पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। ठीक है, उसके बाद यह कंप्यूटर का निर्माण अमेरिका की सेना के उपयोग के लिए किया गया था। एनिएक का निर्माण अमेरिका ने किया था अपनी सेना के उपयोग के लिए कि जब इमरजेंसी वाली कंडीशन हो तो सेना के लोग आपस में बातचीत कर सके, वो अपनी जो भी समस्याएँ हैं छोटी मोटी उनका समाधान कर सकें। ठीक है, तो एनिएक कंप्यूटर किसके द्वारा बनाया गया था? अमेरिका के द्वारा। क्यों बनाया गया था? अपनी सेना की हेल्प करने के लिए। सेना की अपनी जो ज़रूरतें होती हैं, सेना को जब इमरजेंसी में आपस में बात करनी होती है, इन सभी के लिए।
उसके बाद आया ए डी एस ए की, A D sorry E D S A C, E D E D S A C. E का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक, डी का मतलब है डिले, एस का मतलब है स्टोरेज, ए का मतलब है ऑटोमेटिक और सी का मतलब है कैलकुलेटर। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, ई का मतलब है इलेक्ट्रॉनिक, डी का मतलब है डिले, एस का मतलब है स्टोरेज, ए का मतलब है ऑटोमेटिक और सी का मतलब है calculator. Electronic delay storage automatic calculator EDSAC का फुल फॉर्म है। यह सबसे पहला संग्रहित प्रोग्राम कंप्यूटर था। ये क्या था? सबसे पहला संग्रहित प्रोग्रामर कंप्यूटर था, यानी कि इस कंप्यूटर पर पहली बार प्रोग्रामों को चलाया गया था। ठीक है, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ प्यारे साथियों, E D S A C electronic delay storage automatic calculator, यह सबसे पहला स्टोरेज वाला, स्टोर रखने वाला कंप्यूटर था। ठीक है, जो एडसैक था वो पहला ऐसा कंप्यूटर था जिसमें आप स्टोरेज कर सकते थे, जिसमें मेमोरी आई थी। उससे पहले के जो कंप्यूटर थे ना वो भुलक्कड़ स्वभाव के थे, उनमें दिमाग नहीं था, उनमें मेमोरी नहीं थी। दिमाग तो था, काम करते थे, लेकिन मेमोरी नहीं थी, याददाश्त तक नहीं थी उनमें। जो एडसैक था वो पहला ऐसा कंप्यूटर था जिसमें मेमोरी आई थी, यानी कि इस कंप्यूटर पर पहली बार प्रोग्राम को चलाया गया था और इस कंप्यूटर में प्रोग्रामों को भी पहली बार ही चलाया गया था। EDVAC electronic desire described discrete variable automatic computer. EDVAC electronic E का मतलब, डी का मतलब डिस्क्रेट, वी का मतलब वेरिएबल, ए का मतलब ऑटोमेटिक, सी का मतलब कंप्यूटर। तो एडवैक का फुल फॉर्म है electronic discrete variable automatic computer. इसमें अंकगणितीय क्रियाओं हेतु बाइनरी अंक प्रणाली का प्रयोग किया गया था। ठीक है, जो एडवैक कंप्यूटर था ना, इसमें प्रोसेसिंग के लिए बाइनरी नंबर आ गया था। ये प्रोसेसिंग में बाइनरी नंबरों को यूज करना चालू कर दिया था। निर्देशों को भी डिजिटल प्रारूप में संग्रहित करता था और ये जो डायरेक्शन थी, जो निर्देश थी, उनको भी ये डिजिटल रूप में एक्सेप्ट करता था। किसमें? डिजिटल रूप में एक्सेप्ट करता था। UNIVAC universal automatic computer. UNIVAC का फुल फॉर्म है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर। यह दुनिया का पहला व्यावसायिक रूप से निर्मित इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था। यूनिवैक का फुल फॉर्म है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर। यह दुनिया का पहला व्यावसायिक रूप से निर्मित, किससे? व्यावसायिक रूप से निर्मित इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं प्यारे साथियों, UNIVAC universal digital sorry universal automatic computer. UNIVAC की फुल फॉर्म क्या है? Universal automatic computer. यह दुनिया का पहला व्यावसायिक रूप से निर्मित इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था।
ब्लेज पास्कल द्वारा पहला अंकीय गणना मशीन बनाई गई थी। जो ब्लेज पास्कल था उसने सबसे पहले अंकीय गणना मशीन बनाई थी। अठारह में अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया था। अठारह में ग्राहम बेल द्वारा टेलीफोन का आविष्कार किया गया था। 1927 में लंदन व न्यूयॉर्क के बीच में प्रथम सार्वजनिक रेडियो टेलीफोन का प्रयोग शुरू हुआ था। ठीक है 1927 में लंदन और न्यूयॉर्क के बीच में पहला सार्वजनिक रेडियो टेलीफोन का प्रयोग किया गया था। 1940 में टेलीविज़न से रंगीन प्रसारण का शुभारंभ हुआ था। 1940 से टेलीविज़न पर रंगीन प्रसारण की शुरुआत हुई थी। अब देख लो, हमारे उन्नीस सौ छिहत्तर में टीवी आ गई थी। हमारे गाँव में सबसे पहले टीवी आई थी हमारे। फिलहाल में हम टीवी यूज़ नहीं करते, केवल हमारी पढ़ाई के लिए घर वाले भी टीवी यूज़ नहीं करते। उन्नीस सौ अट्ठावन में जापान एनईसी ने एनईसी में प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर नेक एनईसी 1101 व 1102 विकसित किया था। ठीक है, उन्नीस सौ अट्ठावन में जापान एनईसी में पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर एनईसी 1101 और 1102 को विकसित किया था। अब हम पढ़ेंगे कंप्यूटर के कार्य। देखो कंप्यूटर है ना, जो सामान्यतः चार प्रकार के काम करता है। ये चाहे कितने भी काम करवा लो आप इससे, कंप्यूटर से चाहे आप मूवी देखो, कंप्यूटर से आप चाहे किसी को मरवाओ, कंप्यूटर से चाहे आप साइबर काम क्राइम का काम करो, कंप्यूटर से आप चाहे जोड़ बाकी गुणा का काम करो, कंप्यूटर से चाहे आप फोटो खींचो या फिर चाहे फोटो को स्टोर करो, चाहे कुछ भी करो कंप्यूटर से आप। लेकिन कंप्यूटर ये कहता है कि भाई तुम चाहे मेरे से कितने काम कर रहे हो, लेकिन मैं मानता हूँ कि मैं तो केवल ही चार काम करता हूँ। वो चार काम की क्या है? पहला डाटा कलेक्शन करना, डाटाओं को इकट्ठा करना, दूसरा उनको स्टोरेज करना, तीसरा उनकी प्रोसेस करना और चौथा उनको इनपुट देना। आप डाटा कलेक्शन की जगह इनपुट भी लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? इनपुट भी लिख सकते हो। तो कंप्यूटर कहता है कि भाई तुम चाहे मेरे से हजारों लाखों काम कराओ, मैं तो ये मानता हूँ कि मैं तो इस दुनिया में मात्र चार का, चार काम करता हूँ। पहला डाटाओं को इनपुट करता हूँ, डाटाओं को कलेक्शन करता हूँ, दूसरा उनका मैं स्टोर करता हूँ, तीसरा मैं उनकी प्रोसेसिंग करता हूँ और चौथा मैं उनका आउटपुट देता हूँ। ठीक है, तो कंप्यूटर क्या कह रहा है प्यारे साथियों कि मैं केवल चार काम करता हूँ। पहला इनपुट या डाटा कलेक्शन का, दूसरा उसके स्टोरेज का, तीसरा उनकी प्रोसेसिंग का और चौथा काम आउटपुट का, जो कि प्रोसेसिंग के बाद होता है। उसके बाद हम बात करते हैं एक एक करके इनको। कंप्यूटर है जो मुख्य रूप से केवल चार काम करता है। अब हम इसके जो चारों के चारों काम हैं उनको हम बिल्कुल डिटेल से पढ़ते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं डाटा कलेक्शन का, कि कंप्यूटर जो डाटा कलेक्शन का काम करता है, जो डाटाओं को एकत्रित करने का काम करता है, वो किस तरीके से करता है, कैसे करता है। कंप्यूटर का पहला और मुख्य काम होता है डाटाओं को कलेक्ट करना। जो कंप्यूटर होता है उसका पहला और सबसे मेन काम होता है डाटाओं को कलेक्ट करना, डाटाओं को एकत्रित करना।
जब तक कंप्यूटर को डाटा नहीं दिया जाएगा तब तक यह कोई परिणाम नहीं देगा। कंप्यूटर का डाटा देने के लिए इनपुट डिवाइसों का प्रयोग किया जाता है। देखो, डाटा कलेक्शन है जो कंप्यूटर का सबसे पहला काम है, और यदि हम कंप्यूटर को डाटा ही नहीं देंगे, कंप्यूटर को हम डाटा ही नहीं देंगे तो कंप्यूटर कभी भी किसी भी हाल में काम नहीं कर सकता। कंप्यूटर कब काम करेगा? जब हम उसको डाटा दे देंगे। तो हमारे डाटा देने के बाद में ही कंप्यूटर काम करेगा। तो कंप्यूटर का सबसे मेन काम, सबसे मुख्य काम होता है डाटाओं को कलेक्ट करना। हम डाटाओं, कंप्यूटर को डाटा देंगे, क्या करेंगे? डाटा देंगे, और डाटा देने के लिए हम क्या करेंगे? इनपुट डिवाइसों का उपयोग करेंगे। ठीक है, हम कंप्यूटर को डाटा देंगे, डाटा देने के लिए हम इनपुट डिवाइसों का प्रयोग करेंगे। इनपुट डिवाइसों के माध्यम से कंप्यूटर को डाटा मिलेंगे और उन डाटाओं को वो क्या करेगा? कलेक्ट करेगा। ठीक है, उसके बाद होता है स्टोरेज। कंप्यूटर क्या करता है? डाटाओं का स्टोरेज करता है, स्टोर करता है डाटाओं को। आप कंप्यूटर में बिल्कुल परमानेंटली डाटाओं को सेव कर सकते हैं, जिनको आप चाहें तब यूज करें। ठीक है, तो जब इनपुट डाटा का परिणाम प्राप्त होता है तब उस परिणाम को भी कंप्यूटर भविष्य के लिए संग्रहित करता है। देखो, कंप्यूटर है ना, दो तरीके से डाटाओं को सेव करता है। एक तो कंप्यूटर उन डाटाओं को सेव करता है जो हम उसको इन प्रोसेसिंग के लिए देते हैं। दूसरा, कंप्यूटर उन डाटाओं को भी सेव करता है जो रिजल्ट देता है। कंप्यूटर ने क्या किया, हमने कंप्यूटर को डाटा दिया, कंप्यूटर ने उन डाटाओं को सेव कर लिया। फिर कंप्यूटर ने प्रोसेसिंग का काम किया। प्रोसेसिंग के बाद में जो रिजल्ट निकलता है ना, उस रिजल्ट को भी कंप्यूटर क्या करता है, स्टोर करता है। ठीक है, तो कंप्यूटर ओवरऑल दो प्रकार के डाटाओं को स्टोर कर रहा है। पहला, जब हम उसको इनपुट दे रहे हैं उन डाटाओं को, दूसरा जब हम उससे रिजल्ट ले रहे हैं। कंप्यूटर है जो रिजल्ट को भी स्टोर करता है। ठीक है, और स्टोर करने के लिए, वो डाटाओं को स्टोर करने के लिए मेमोरी कार्ड का उपयोग करता है। फिर हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और आगे की ओर चलेंगे तो अब हम पढ़ेंगे डाटा प्रोसेसिंग। देखो, कंप्यूटर को डाटा मिल गया, कंप्यूटर ने इनपुट डाटाओं को स्टोर कर लिया प्रोसेसिंग के लिए। कंप्यूटर को हमने निर्देश भी दे दिया, हमने डायरेक्शन दे दी कंप्यूटर को, हमने कंप्यूटर को निर्देश दे दिया कि भाई तेरे को ये काम करना है। और जैसे हम फिर इनपुट एंटर पर क्लिक करेंगे, एंटर पर क्लिक करते ही कंप्यूटर क्या करता है, उन डाटाओं की प्रोसेसिंग चालू कर देता है। जैसे हमने निर्देश दिए थे, जो जो हमने कंप्यूटर को निर्देश दिए हैं, बिल्कुल ठीक उन्हीं निर्देशों के अनुसार कंप्यूटर क्या करता है, उन डाटाओं की प्रोसेसिंग चालू कर देता है। जो भी हम जोड़ बाकी गुणा भाग एक्स वाई जेड जो भी हम कंप्यूटर को डायरेक्शन दे रहे हैं, उन डायरेक्शनों को एक्सेप्ट करके कंप्यूटर क्या करता है, प्रोसेसिंग का काम चालू कर देता है। ठीक है, तो हम कंप्यूटर को डाटा इनपुट कर रहे हैं, हम कंप्यूटर को डाटा दे रहे हैं, कंप्यूटर ने इनपुट डाटाओं को प्रोसेसिंग के लिए स्टोर कर लिया।
हमने कंप्यूटर को निर्देश दिए, हमारे निर्देशानुसार, किसके अनुसार, हमें हमारे हमारे निर्देशानुसार कंप्यूटर ने उन डाटाओं को क्या कर दिया, प्रोसेसिंग करना चालू कर दिया। क्या कभी ऐसा हुआ है कि आपने कंप्यूटर को जोड़ने के लिए कहा और उसने घटाने का काम कर दिया हो, उसने भाग देने का काम कर दिया हो? कभी नहीं होगा ऐसा। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर केवल वो ही काम करता है जो हम उसको निर्देशित करते हैं, जो हम उसको डायरेक्ट हम देते हैं, ठीक है। और कंप्यूटर है जो प्रोसेसिंग के लिए सीपीयू का उपयोग करता है, सेंट्रल प्रोसेसर यूनिट का उपयोग करता है, प्रोसेसिंग यूनिट का उपयोग करता है। तो कंप्यूटर जो प्रोसेसिंग का, जैसे हमारे दिमाग, हमारे शरीर में क्या है, दिमाग है। दिमाग क्या करता है, सही गलत का डिसीजन लेता है। हम जोड़ते हैं, हम गुणा करते हैं, हम भाग करते हैं, हम लॉजिकल काम करते हैं, सारे हम जो भी एक्टिविटी करते हैं ना, वो किसकी वजह से करते हैं, ब्रेन की वजह से करते हैं। यदि ब्रेन गायब तो हमारे जो ये अंदर काम करने की कैपेसिटी है वो गायब। हम फिर यदि ब्रेन गायब हो गए ना तो हम ना किसी को देखेंगे, सामने वाला बोलेगा देख कितना एटीट्यूड में देख भी नहीं रहा, उसको पता नहीं कि भाई इसका ब्रेन नहीं है। हम देखने लग गए तो बस एक ही साइड देखेंगे, कोई लड़की जा रही है उसकी साइड नज़र पड़ गई, बस वहीं रह जाएँगी। लड़की सोचेगी कि यार ये कितना पाग, कितना प्यार में पागल है मेरे, मेरे को कितना चाहता होगा, तो बिल्कुल एक टक की नज़र से देख रहा है। उस पगली को पता होना चाहिए कि पगली ये तेरी तरफ नहीं देख रहा, इसमें तो ब्रेन ही नहीं है। क्या है, ब्रेन ही नहीं है। तो बिना ब्रेन के हम काम नहीं कर सकते ना। बिल्कुल उसी तरीके से कंप्यूटर को भी काम कराने के लिए, प्रोसेसिंग के लिए क्या दे दिया, एक हमने दिमाग दे दिया, और उस दिमाग का नाम है सीपीयू। क्या है, सीपीयू। कंप्यूटर में दिमाग नहीं होगा, सीपीयू नहीं होगा, तो कंप्यूटर बिल्कुल उसी आदमी की तरह काम करेगा जिसके अंदर ब्रेन नहीं है। Data output, data output computer का अंतिम काम होता है, लास्ट काम होता है कंप्यूटर का। उपयोगकर्ता को परिणाम दिखाने या बताने के लिए आउटपुट डिवाइसों का उपयोग किया जाता है, ठीक है। जो आउटपुट है, आउटपुट क्या होता है, हमने कंप्यूटर को इनपुट दिया, डाटा दिया, कंप्यूटर ने डाटाओं को स्टोर किया, फिर उसने प्रोसेसिंग की, प्रोसेसिंग के बाद में कुछ रिजल्ट निकला और उस रिजल्ट को कंप्यूटर ने स्टोर किया, साथ ही साथ उसे हमें दिखा दिया कि ले पकड़ भाई, तूने जो काम दिया था उसका ये रिजल्ट है। उसने हमें तुरंत क्या किया, रिजल्ट दिया। और वो रिजल्ट हमें किसके माध्यम से दिया, आउटपुट डिवाइसों के माध्यम से। यदि कंप्यूटर में मॉनिटर ना हो, आपकी फ़ोन में डिस्प्ले ना हो, क्या आप रिजल्ट देख सकते हैं? आपने आपके फ़ोन की डिस्प्ले फूट गई, सपोज that आपके कंप्यूटर की या आपके मोबाइल की डिस्प्ले फूट गई, भगवान करे ऐसा ना हो, सपोज फूट गई, आपने वैसे ही कुछ नंबर लगा दिए, कब फोन क्या कर रहा है, कंप्यूटर क्या कर रहा है, आपको नहीं पता चल रहा, आप नहीं देख पा रहे। क्यों? क्योंकि उसमें आउटपुट डिवाइस थी वो गायब हो गई, डिस्प्ले फूट गई, गायब हो गई, ठीक है। तो कंप्यूटर जो प्रोसेसिंग के बाद में जो लास्ट काम करता है वो करता है हमें रिजल्ट देने का, और वो रिजल्ट आउटपुट डिवाइसों के मीडियम से देता है। कंप्यूटर की स्पीड की हम बात करें, विशेषताओं की हम बात करें कि कंप्यूटर की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, तो देखो कंप्यूटर की विशेषताएं भाई साहब मैं इतनी गिना दूंगा, इतनी गिना दूंगा कि आप भूल नहीं सकते, ठीक है ना। सबसे पहले मैं बताऊं स्पीड। भाई कंप्यूटर इतनी तेजी से काम करता है, आप उसको कितनी लंबी संख्या दे दो, आप कंप्यूटर दो सेकंड, मात्र एक सेकंड में क्या कर देगा उसको कैलकुलेट। जैसे आप एंटर दाबोगे तुरंत वो रिजल्ट फेंक देगा कि पकड़ भाई ये था तेरे क्वेश्चन का आंसर। कंप्यूटर क्या एक स्वचालित मशीन है, अपने आप चलती है मौज मस्ती में, दुनिया जाए भाड़ में वो अपने आप अकॉर्डिंग काम करती है। जैसे आप निर्देश दोगे वैसे आपको रिजल्ट दे देगी, ना तो कोई भेदभाव करती ना कोई बीच में करप्शन का काम करती। कंप्यूटर की गति को एम आई पी एस में मापा जाता है, millennium of instruction per second. अब इसका मतलब समझा देता हूं मैं। कंप्यूटर की गति को किस में मापते हैं? एम आई पी एस में, million of instruction per second. कि कंप्यूटर पर सेकंड में कितने मिलियन इंस्ट्रक्शन को सोल्व कर रहा है, कितने निर्देशों को सोल्व कर रहा है। कंप्यूटर की जो स्पीड है ना वो किस में मापी जाती है? एम आई पी एस में मापी जाती है कि कंप्यूटर पर सेकंड में कितने मिलियन इंस्ट्रक्शन को, कितने मिलियन निर्देशों को सोल्व कर रहे हैं। कंप्यूटर जटिल से जटिल संख्याओं को भी कुछ सेकंड में हल कर देता है। कंप्यूटर सटीकता, एक्यूरेसी, आप कंप्यूटर से कैसा ही काम कराओ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी आएगी। आपने कभी टाइपिंग की होगी, टाइपिंग में एक्यूरेसी का ऑप्शन होता है, उसमें एक्यूरेसी चेक की जाती है। एक्यूरेसी का मतलब है कि आप कितना गलत काम कर रहे हो, ठीक है। कंप्यूटर द्वारा दिया गया प्रत्येक कार्य हंड्रेड परसेंट प्रति हंड्रेड प्रतिशत, हंड्रेड परसेंट सही होता है। एक्यूरेसी का मतलब होता है कि आप कितनी गलती कर रहे हो, आप कितना शुद्ध और कितना सही काम कर रहे हो, ठीक है। आप जितनी ज़्यादा गलतियां करोगे, चाहे फिर क्यों ना आप उसको मिटा के सही करो, आपने कोई गलती की वो आपकी क्या है, एक्यूरेसी है, एक्यूरेसी कम हो गई। आपने बिल्कुल भी कोई गलती नहीं की अपने काम में, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी है। आप टाइपिंग कर रहे हो, आपने बीच में मिस्टेक कर दी, जैसे कैपिटल ए की जगह स्मॉल ए आ गया, कोमा की जगह बिंदु आ गया, ऐसी छोटी-छोटी आपने मिस्टेक कर दी, आपकी एक्यूरेसी डाउन हो जाएगी। एक्यूरेसी का मतलब होता है कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ठीक काम करना। यदि हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी आ रही है आपकी तो समझो आपने कोई गलती नहीं की, ठीक है।
तो एक्यूरेसी हमें शुद्धता को बताता है कि काम में कितनी प्योरिटी है, काम में कितनी शुद्धता है। स्वचालित, ऑटोमेटिक, हम जैसा निर्देश देंगे, जैसे डाटा देंगे, बिल्कुल ठीक उसी अकॉर्डिंग कंप्यूटर काम करेगा। कंप्यूटर को आप कुछ भी दो, बस निर्देश उसके समझ में आ जाने चाहिए, फिर वो आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट देगा, बिल्कुल शुद्ध रिजल्ट देगा। अब भाई आपने ऐसा घुमा फिरा के उसको निर्देश दिया है कि आप खुद नहीं समझ रहे, कंप्यूटर नहीं समझ रहा, तो फिर तो भाई रिजल्ट उठ पटांग देगा ही। आप उसको सही ढंग से निर्देशित करो, हंड्रेड परसेंट आपके निर्देशानुसार कंप्यूटर काम करेगा, पूरी ईमानदारी के साथ, शुद्धता के साथ, पूरी सटीकता के साथ। भंडारण क्षमता, कंप्यूटर की जो स्टोरेज कैपेसिटी है ना भाई, बहुत बड़ी चौड़ी है। आप कितना ही स्टोर कर सकते हो कंप्यूटर को। सामान्यतः कंप्यूटर में डेटा भंडारण के लिए एस एस डी और एच डी डी का प्रयोग किया जाता है। कंप्यूटर के अंदर जो हम डाटाओं को स्टोर करते हैं ना, उसके लिए हम एस एस डी या एच डी डी का उपयोग करते हैं। कंप्यूटर की भंडारण क्षमता को K B, M B, G B, T B में मापा जाता है। किसमें? K B, M B, G B और टी बी में मापा जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं गोपनीयता, सीक्रेसी। कंप्यूटर में डाटा को बिल्कुल सुरक्षित रख सकते हैं एवं डाटा को गोपनीय रखने का सबसे सुरक्षित स्थान कंप्यूटर है। आप कंप्यूटर में अपनी पर्सनल फोल्डर बना के उसको लॉक कर सकते हो, ठीक है। जैसे आप, आपने अपने गर्लफ्रेंड या अपने बॉयफ्रेंड के नंबर या फिर उसकी फ़ोटो, आपकी जो पर्सनल फ़ोटो है उनको सेव कर रखा होगा। आपने एक फाइल, फाइल में आपने एक फोल्डर बनाया होगा, उसके अंदर एक फोल्डर, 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 और फिर वहाँ पर लिखा होगा एनसीईआरटी। उन फोल्डर के ऊपर लिखा होगा M Laxmikant, Savinder Singh PDF, important documents, JPG, ऐसे कोड सामने वाला शक भी ना कर सके कि यार एनसीईआरटी का नाम देख के मूड खराब, अरे यार यहाँ पर इतनी पीछे इतनी गहराई में किताब रख रखा है, हटाओ हटाओ हटाओ, दिमाग खराब हो जाए। पहली बात तो वहाँ तक पहुँचने में उसको कई घंटे लग जाए, क्योंकि आपको तो पता है भाई आपने कहाँ कहाँ से क्या सेट किया है। गोपनीय रख सकते हो आप, पासवर्ड लगा सकते हो आप। बहुत लड़कियों का ज़्यादा होता है, बहुत सारे लड़के भी होते हैं देखो, आ, वो बिल्कुल प्राइवेसी रखते हैं। वो फोटो पर फिंगर लॉक है, फिर वैसा लॉक है, कई झंझट यार। मेरी फैमिली में पर्सनली लोग अलाउ ही नहीं है। फैमिली में टोटल बारह फ़ोन है, एंड्रॉयड फ़ोन है बारह, सभी का जो स्क्रीन पासवर्ड है सभी फ़ोनों पर, पर्सनली पासवर्ड नोट अलाउ है। पासवर्ड आपस में सभी को पता है, ठीक है, कोई गोपनीय नहीं है। फिर गोपनीय रखी जाती हैं गूगल ड्राइव पर, ईमेल पर अपलोड करके, ठीक है, या फिर मोबाइल नंबरों को अलग-अलग कीवर्ड में सेव करके भी आप गोपनीय रख सकते हो, ठीक है। वो आप सबको नॉलेज होगा बहुत अच्छा खासा। पापा मम्मा, मम्मा नाम से गर्लफ्रेंड के नंबर हैं, पापा नाम से बॉयफ्रेंड के नंबर हैं, किसी दोस्त का नाम, नाम दोस्त का है ऊपर, जिगरी दोस्त का, अंदर गर्लफ्रेंड के नंबर हैं, अंदर बॉयफ्रेंड के नंबर हैं, दिमाग में है, ठीक है। विश्वसनीय, देखो आप कैलकुलेशन करो, हर किसी के साथ ही होता है। मैंने पाँच संख्या दी, आपने कैलकुलेट किया, फिर उसके बाद भी एक बार होता है यार कंप्यूटर से कैलकुलेटर से फ़ोन से चेक कर ले सही है या नहीं। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि हमें कंप्यूटर पर विश्वास है कि कंप्यूटर जो हमें बताएगा वो हंड्रेड परसेंट शुद्ध और सटीक और सही होगा। और कोई भी चीज़ पर विश्वास हम कब कर सकते हैं? जब हम किसी एक काम को बार-बार कर रहे हैं, अब किया, फिर उसी काम को थोड़ी देर बाद किया, फिर किया, फिर किया, फिर किया, ऐसे हम एक ही काम को बिल्कुल रिपीटेशन टाइप से कर रहे हैं, लेकिन रिजल्ट ऑलवेज सेम आ रहा है। आपने दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो पाँच बार जोड़ा, दस आया, फिर आपने दो प्लस दो प्लस दो पाँच बार जोड़ा, फिर दस आया। आप चाहे हजार बार जोड़ो, यदि दस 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 आ रहा है ना, तो आपको पूरा विश्वास हो जाएगा कि भाई रिजल्ट इसके अलावा कुछ हो ही नहीं सकता। तो हम क्या करते हैं, कंप्यूटर पर, कंप्यूटर पर आंख बंद करके विश्वास करते हैं कि कंप्यूटर तो कभी गलत जवाब दे ही नहीं सकता। और बहुत सा बार ऐसा होता है। कंप्यूटर के, कंप्यूटर भी भाई एक मशीन है, इसके अंदर भी कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है। कई बार क्या होता है, कंप्यूटर के अंदर कुछ गड़बड़ हो जाती है, कंप्यूटर हमें गलत रिजल्ट दे देता है, हम जिदने लग जाता है ना, भाई तू पागल है क्या, मैंने देख देख अब भी कंप्यूटर से जोड़ा है मैंने, देख इतना, अरे भाई ये भी एक मशीन है, इसके भी कभी बुखार पेट दर्द वगैरह हो जाते हैं। पुनरावर्ती रिपीटेशन, कंप्यूटर से आप कितनी बार भी रिपीटेशन करवा सकते हो, किसी काम को कितनी बार भी करवा सकते हो। कंप्यूटर कभी आपको मूर्ख नहीं कहेगा। मैं आपको कहूँ कि भाई दो प्लस दो चार, फिर मैं कहूँ कि एक बार दोबारा जोड़, फिर आप बताइए चार, फिर आपको मैं एक बार कहूँ कि फिर जोड़, फिर आपको पागल है क्या, तेरा किसक तो नहीं गया, एक ही एक संख्या को बार बार जुड़वा रहा है। फिर मैं यदि ऐसा चार पांच बार कर लूंगा ना, उसके बाद तो भाई आपका जो पावर है ना वो पीक लेवल पर पहुंच जाएगा। तो पागल समझ रहे क्या, मेरी परीक्षा ले रहा है क्या, समझता है तू, मैं पागल हूँ, वो हूँ, वो हूँ, वो हूँ, ऐसे लेक्चर चलेंगे। कंप्यूटर नहीं कहता, वो कहता है कि मेरी तरफ से कुछ कराओ आप, कभी गुस्सा नहीं करूंगा, कभी मैं विरोध नहीं करूंगा, चाहे आप लाख बार जुड़ाओ, आप खुद थक जाएंगे, मैं नहीं थकूंगा, यह बोलता है कंप्यूटर। ठीक है, आप कितनी बार रिपीटेशन, कितनी बार रिपीटेशन, कितनी बार रिपीटेशन कर सकते हो। ठीक है, गोपनीय, गोपनीय का बहुत बड़ा गुण होता है कंप्यूटर में। आपकी गर्लफ्रेंड की फोटो है, आपके बॉयफ्रेंड की फोटो है, कंप्यूटर कभी उसके साथ छेड़खानी नहीं करेगा।
कभी छेड़खानी नहीं करेगा आपकी फोटोओं के साथ, ठीक है। छेड़खानी का मतलब वो नहीं है कि चलो किस वगैरह करना, हक वगैरह करना, कंप्यूटर ये चीज़ नहीं जानता ना। कंप्यूटर आपकी गर्लफ्रेंड की फ़ोटो की तरफ देखेगा, चाहे कितनी सुंदर क्यों ना हो, आपका बॉयफ्रेंड कितना ही सुंदर क्यों ना हो, कभी नहीं देखेगा वो। सभी को भाई भाई मानता है वो, ठीक है ना। बिल्कुल ब्रह्मचारी जीवन जीता है कंप्यूटर, बिल्कुल प्योर ब्रह्मचारी। उसके अंदर आप कुछ ही काम करो, कोई फीलिंग नहीं है कंप्यूटर के। प्रतिभा, कंप्यूटर द्वारा आप किसी भी प्रतिभा है भाई, प्रतिभा क्या प्रतिभा कंप्यूटर के अंदर, कोई भी काम कराओ, कैसा भी काम कराओ, हंड्रेड परसेंट करेगा, मस्त तरीके से करेगा, खुश होके करेगा, कभी नहीं कहेगा कि भाई मैं क्या मशीन हूँ। अरे भाई तू मशीन है तभी तो कर रहा है। हम नहीं कह देते यार मैं क्या मशीन हूँ तो मेरे से इतना काम करवा रहा है, कभी क्या काम, कभी क्या काम, कभी क्या काम। हम मशीन का एग्जाम्पल है, तो कंप्यूटर तो है ही एक मशीन, तो वो तो कभी थकेगा ही नहीं। उससे आप कैसा भी काम कराओ हर काम करेगा, बस आप उसको डायरेक्शन सही दो। परिश्रमी भाई बहुत मेहनती है कंप्यूटर, रियल में मानना पड़ेगा, बहुत मेहनती है, ना तो पसीने आते ना वो थकता, बस उसको तो आप लाइट देते रहो, उसको चार्ज रखो आप, उसको सही ढंग से निर्देशित करते रहो, बस फिर चाहे आप कितना ही काम कराओ, सुबह शाम दोपहर दिन रात चौबीस घंटे, वो कभी नहीं कहेगा कि भाई मैं भी इंसान, नहीं कहेगा वो। कहा कभी आपका कंप्यूटर ने ऐसा कहा है कि आपको यार मैं मशीन हूँ, कभी मेरे को भी रेस्ट दिला दिया करो? कभी नहीं कहेगा आपको। वो कहेगा अरे भाई करा, तू थक जाएगा मैं नहीं थकूंगा। शीघ्र निर्णय, ओ भाई साहब तुरंत डिसीजन लेने वाला है, तुरंत डिसीजन। आपने जैसे ही एंटर किया तुरंत फेंक देगा रिजल्ट, पकड़ भाई। आपने डाटा कलेक्ट किया, एक घंटे से लग रहे हो आप टाइपिंग में, ढूंढ रहे हो आप एम कहाँ पर है, ढूंढ रहे हो आप पाँच कहाँ पर है, ढूंढ रहे हो आप प्लस कहाँ पर है, ढूंढ रहे हो आप परसेंट कैसे बनेगा, कंट्रोल प्लस इसको दबाएंगे जब परसेंट आएगा। आपने एक घंटे में बड़े मेहनत के साथ दस लाइन टाइप की, बड़ी मेहनत के साथ, जैसे ही एंटर पर क्लिक किया तुरंत कंप्यूटर ने रिजल्ट दे दिया। खोपड़ी खराब हो गई भाई, मैं यहाँ पर एक घंटे से पच रहा हूँ, कंप्यूटर ने मात्र कुछ सेकंड में इसका रिजल्ट दे दिया। क्विक डिसीजन है इसमें, आप एक साइड निर्देश दोगे, एंटर करोगे, तुरंत रिजल्ट दे देगा आपको। कंप्यूटर के उपयोग, ओ भाई साहब ढेरों उपयोग हैं। कभी ठाल में बैठेंगे ना तब बताऊंगा कंप्यूटर के कितने उपयोग हैं, आप खुद सोचो। कंप्यूटर के उपयोग हजारों लाखों करोड़ों उपयोग हैं इस कंप्यूटर के, कोई है ही नहीं जो उपयोग कंप्यूटर का उपयोग ना हो। हर काम में आप यूज कर सकते हो कंप्यूटर को, कोई भी काम, कैसा भी काम, कुछ भी काम करा सकते हो कंप्यूटर से। दैनिक जीवन में उपयोगी भाई, दैनिक जीवन में आजकल तो रोबोट आ गए, रोबोट में भी कंप्यूटर सेट होता है, बेचारे कपड़े धो रहे हैं रोबोट, ठीक है, तो क्या कर रहे हैं, कपड़े धो रहे हैं रोबोट। रोबोट मशीन वॉश बेस में लगा दिया, वो हाथ धुला रहे हैं आपके।
ठीक है, वेस्टर्न सीट में लगा दिए, वो आपकी जो वो प्रोसेस है उसको कंप्लीट करवा रहे हैं। शिक्षा के क्षेत्र में यहाँ देख लो आप, कंप्यूटर में बैठ के मस्त तरीके से सोते सोते हुए पढ़ रहे हो, लिखने का काम नहीं कर रहे, मास्टर पीडीएफ दे देगा, बस मस्त तरीके से पसरे पड़े हो, टांग फैला के, एक पास में पानी की बोतल पड़ी हुई होगी, खैर नींदों में देखोगे क्लास, ठीक है, तो बस मस्त तरीके से टांग फैला के और पड़े पड़े देख रहे होंगे वीडियो, सुन रहे होंगे मेरी आवाज़ एयरफोन लगा कर। यह सारा सब कुछ कंप्यूटर की वजह से हुआ। चिकित्सा, भाई आज आपका ब्लड का हजारों टेस्ट हो जाते हैं, ब्लड की एक बारीक बारीक चीज़ों का पता चल जाता है, दिमाग की एक छोटी छोटी नस की बीमारी का पता चल जाता है। कोई कंप्यूटर डॉक्टर घुस के थोड़ी ना देखता है कि चलो डॉक्टर हमारी नस से खून की जो नस है सिरा और धमनी, सिरा से घुसा अंदर की ओर कैंची लेकर, फिर वो अंदर हाथ की नस से घुसा, फिर वो धीरे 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 कंधे तक गया, फिर हमारे गर्दन तक गया, फिर हमारे दिमाग में गया, फिर वो हमारे दूसरे हाथ में गया, फिर दूसरे हाथ से वापस उसने यू टर्न लिया, फिर वो हमारी छाती से होकर पाँव तक गया, फिर पाँव से यू टर्न लिया। कभी ऐसा करता है डॉक्टर? नहीं करता। वो क्या करता है, दो बूंद खून के लेता है, मशीन में डालता है, मशीन के अंदर कंप्यूटर सेट होता है, उसने सारी चीज़ें बता दी फटाक से कि पकड़ भाई ये है तेरा खून का रिजल्ट, मत घूम अंदर तू, ठीक है। बैंकिंग, भाई पहले बैंकों में जाते फाइलों के ढेर लगे हुए थे, मैनेजर की बेचारी ज़िंदगी, जो मैनेजर होता था, जो वहाँ पर वर्कर होते थे, उनकी ज़िंदगी पेन घिसने में लग जाती थी, सुबह शाम लिख रहे हैं लिख रहे हैं लिख रहे हैं लिख रहे हैं, दुखी होते थे बहुत ज़्यादा। भाई यहाँ पर हम करोड़ों का हिसाब कर रहे हैं, घर पर हमारे रोड पड़ा है। व्यापार के क्षेत्र में बिजनेस देखो भाई, कंप्यूटर की बदौलत आप कुछ ही कर रहे हो, कुछ भी बिजनेस कर रहे हो, लाखों ढेरों कमा रहे हो, करोड़ों कमा रहे हो घर बैठे बैठे। सरकारी कार्यालय मनोरंजन के क्षेत्र में कंप्यूटर का मनोरंजन में उपयोग, आपसे ज़्यादा बेस्ट कोई समझ सकता है इसको? कोई नहीं समझ सकता। आप कुछ भी देख सकते हो, आप नाइट में भी देख सकते हो, आप डे में भी देख सकते हो, आप शॉर्ट फुल कैसे भी मूवी देख सकते हो। कंप्यूटर के तो बहुत सारे मनोरंजन के उपयोग है। आप शॉर्ट मूवी देखो, आप भी लंबी मूवी देखो, आप बड़ी मूवी देखो, दिन में देखो, रात में देखो, कंबल ओढ़ के देखो, रजाई ओढ़ के देखो, मुँह खोल के देखो, दीवार पर लगा के देखो, कैसे भी देखो भाई, मना नहीं करेगा कंप्यूटर, कहेगा देखो तुम, तुम्हारे अंदर हिम्मत होनी चाहिए, मैं नहीं थकने वाला, कुछ भी देखो मेरे अंदर, बिल्कुल ब्रह्मचारी जीवन जीता हूँ मैं, बिल्कुल कोई छेड़खानी नहीं करूँगा, आपकी भावनाओं के साथ, आपके इमोशन के साथ कभी खिलवाड़ नहीं करूँगा। रक्षा व सैन्य क्षेत्र में उपयोग, संचार एवं मार्केटिंग में उपयोग, विज्ञान अनुसंधान व उद्योगों में उपयोग, रक्षा व सैन्य क्षेत्र में उपयोग, ये बहुत सारे ऐसे हैं, क्या है, कंप्यूटर के उपयोग हैं, ठीक है।
समझ में आई बातें? अब पढ़ने वाले हम यहाँ पर कंप्यूटर की पीढ़ियाँ, Generation of computer. भाई कंप्यूटर मैंने आपको क्या बोला था, सबसे पहले मैंने बात आपको पढ़ाया था कंप्यूटर का विकास, कि आज हम जो कंप्यूटर देख रहे हैं, आज हम जिस लैपटॉप को यूज कर रहे हैं, जिस आज हम जिस टैबलेट को यूज कर रहे हैं, इसके पीछे लैपटॉप और टैबलेट आने के पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है। उससे पहले पता नहीं कितने कंप्यूटर आए हैं, कितने कंप्यूटर गए हैं, तब कहीं एक लैपटॉप और पॉमटॉम ये टैबलेट ही वगैरह आए हैं। ठीक है, तो हम कंप्यूटर की जनरेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं। कंप्यूटर की विभिन्न पीढ़ियों को विकसित करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? सस्ता, छोटा, तेज और विश्वसनीय कंप्यूटर बनाना। भाई रेगुलर नई नई जनरेशन लाने का मतलब क्या है? आप कभी कंप्यूटर की नई जनरेशन लेके आ रहे हो, फिर नई जनरेशन, तो उसका सबसे मेन टारगेट है कि एक बहुत ही सस्ता, बहुत ही छोटा, बहुत ही तेज गति से काम करने वाला, बहुत ज़्यादा स्टोरेज कैपेसिटी वाला और बहुत ही ज़्यादा विश्वसनीय कंप्यूटर का विकास करना। अब सबसे पहले हम पढ़ते हैं पहली पीढ़ी। देखो जो कंप्यूटर की पीढ़ियां हैं, इनका जो टाइम पीरियड है ना, इसको आप बहुत अच्छे से याद करना, पहली बात। दूसरी बात, जब आप ये चीज़ें केवीएस मैदान में पढ़ेंगे तो वहाँ पर बिल्कुल अलग दी हुई है, बिल्कुल गलत दी हुई है वहाँ पर जो कंप्यूटर की पीढ़ियाँ हैं। यहाँ पर मैं बिल्कुल ऑथेंटिक पीढ़ियाँ बता रहा हूँ आपको। कंप्यूटर की जो पहली पीढ़ी थी वो थी 1940 से लेकर 1955 तक। सन 1940 से लेकर 1955 तक जो पीढ़ी चली थी उसको हम कंप्यूटर की पहली पीढ़ी कहते हैं। पहली पीढ़ी का जो कंप्यूटर था उसमें प्रोसेसर के रूप में हमने वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया था। तो पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रोसेसर के रूप में हमने वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया। पहली पीढ़ी में हम मशीनी भाषा का प्रयोग करते थे जिसको हम जीरो और वन बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम बाइनरी कोड भी बोलते हैं। तो जो पहली पीढ़ी की, पीढ़ी के कंप्यूटर थे उसमें हम मशीनी भाषा का उपयोग करते थे। उसमें प्रोसेसिंग के लिए भी मशीनी कोड या फिर हम जिसको बाइनरी कोड बोलते हैं उसका उपयोग किया जाता था। मशीनी कोड या बाइनरी कोड में जीरो और एक आता है, ठीक है। डाटा संकलन के लिए पंच कार्ड, पंच कार्ड को क्या कहते हैं हम, छिद्रित कार्ड कहते हैं, ठीक है। डाटाओं को स्टोर करने के लिए पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में डाटा को स्टोर करने के लिए हम पंच कार्ड, जिसको हम छिद्रित कार्ड कहते हैं, इसका उपयोग किया जाता था। ये कंप्यूटर एक समय में केवल एक ही कार्य कर सकते थे। जो पहले पीढ़ी के कंप्यूटर थे ना, वो इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं थे, वो इतनी ज़्यादा प्रोसेसिंग स्पीड वाले नहीं थे कि वो एक समय में बहुत सारे मल्टीपल काम कर सकें। वो क्या करते थे, एक समय में एक ही काम करते थे। आजकल तो आप लैपटॉप में गाने भी चला सकते हो, उसी टाइम आप कैलकुलेटर को ओपन रख सकते हो, उसी टाइम आप यूट्यूब चला सकते हो, फेसबुक चला सकते हो। पेजों को मिनिमाइज मिनिमाइज करके आप एक ही मॉनिटर पर लगातार आठ दस काम कर सकते हो, ठीक है, मिनिमाइज करके, जो ऑलवेज प्रोसेसिंग में रहेंगे। आप वीडियो अपलोडिंग पर भी लगा सकते हो, एक साइड वीडियो अपलोडिंग का काम चलता रहेगा, दूसरे साइड आपके गाने चल रहे हैं, तीसरे साइड आपका कैलकुलेटर खुला हुआ है, मौज मस्ती चल रही है, ठीक है। बहुत सारे लोग तो और भी कुछ देखते रहते हैं साथ के साथ।
ठीक है, अब हम बात करते हैं पहली पीढ़ी के कंप्यूटर कौन-कौन से थे। जैसे यूनिवैक है, एनीवैक है और मार्क फर्स्ट है। मार्क फर्स्ट है, यूनिवैक है और एनीवैक है। एनीवैक, यूनिवैक और मार्क फर्स्ट ये क्या थे? ये पहली पीढ़ी के कंप्यूटर थे। यूनिवैक पहला व्यावसायिक कंप्यूटर था। क्या था? पहला व्यावसायिक कंप्यूटर था जिसका विकास फौज और वैज्ञानिक उपयोग के लिए किया गया था। यूनिवैक, यूनिवर्सल, चलो यूनिवैक की फुल फॉर्म बताओ, मैंने आपको बताई थी। अब भी मैंने यूनिवैक, एनीवैक इन सभी के बारे में आपको बहुत अच्छे से पढ़ा दिया, जस्ट अब भी पढ़ा है मैंने। तो यूनिवैक, एनीवैक और मार्क फर्स्ट, इनके बारे में आप एक बार सोचो कि मैंने क्या क्या बताया इनके बारे में। वीडियो को रोक लो, कोई दिक्कत नहीं है, आप बाद में देख लेना क्लास को, लेकिन एक बार रोको और सोचो कि मैंने इनके बारे में आपको क्या क्या बताया है। तो यूनिवैक पहला व्यावसायिक कंप्यूटर था जिसका विकास फौज और वैज्ञानिक उपयोग के लिए किया गया था। फौज के कामों को करने के लिए, वैज्ञानिक कामों को करने के लिए यूनिवैक का आविष्कार किया गया था। दूसरी पीढ़ी का जो कंप्यूटर था वो 1956 से लेकर 1964 तक चला था। पहली पीढ़ी 40 से 55 तक थी, 1940 से लेकर 1955 तक। दूसरी पीढ़ी का जो कंप्यूटर था वो 1956 से 1964 तक चला था। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रोसेसर, जो पहले वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था, भाई जो पहली पीढ़ी का कंप्यूटर था उसमें प्रोसेसिंग के लिए या प्रोसेसर के रूप में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था। वहीं जो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर थे उसमें वैक्यूम ट्यूब की जगह पर किसका उपयोग चालू कर दिया गया? ट्रांजिस्टर का उपयोग शुरू कर दिया गया। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में वैक्यूम ट्यूब के स्थान पर ट्रांजिस्टर का प्रयोग चालू कर दिया गया। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर असेंबली भाषा का प्रयोग करते थे। हम पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों में मशीनी भाषा या जिसको हम बाइनरी कोड बोलते हैं उसका उपयोग करते थे, जीरो और एक का। जो सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर थे उसमें मशीनी भाषा की बजाय असेंबली भाषा का प्रयोग चालू कर दिया गया। ठीक है, इसके अलावा और भी बहुत सारी नई प्रोग्रामिंग भाषाओं का विकास हुआ, जैसे कोबोल है, फोटोन है। तो आपको ध्यान रखना है, दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में कोबोल, फोटोन और असेंबली, इन तीन भाषाओं का प्रयोग किया जाता था दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में। अब आप सोच रहे होंगे कि यार पहले जब मशीनी कोड का आप बाइनरी कोड का यूज कर रहे हैं, फिर कहाँ जरूरत पड़ी असेंबली भाषा की, कहाँ जरूरत पड़ी फोटोन की और कोबोल की। देखो, जो पहली जनरेशन में हम जब मशीनी भाषा का बाइनरी कोड का यूज करते थे वो क्या थी, उसमें प्रोग्रामिंग करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। उसमें जो प्रोग्रामर था उसको बहुत सारी समस्याएं आती थी, बहुत सारी गलतियां होती थी। उन गलतियों को हटाने के लिए, प्रोग्रामिंग को बहुत शानदार वाली करने के लिए, प्रोग्रामर के अकॉर्डिंग प्रोग्रामिंग को करने के लिए क्या किया गया, असेंबली भाषा का विकास किया गया। क्या किया गया, कोबोल और फोटोन भाषा का विकास किया गया। तो असेंबली भाषा है, कोबोल है, फोटोन है, ये ऐसी लैंग्वेज हैं जो मशीनी लैंग्वेज की तुलना में बहुत ज़्यादा ईजी हैं।
ठीक है, प्रोग्रामर के लिए बहुत ही शानदार है, बहुत ही सरल है। डाटा को संग्रहित करने के लिए पंच कार्ड का उपयोग किया जाता था पहली पीढ़ी में। जो पहली पीढ़ी का कंप्यूटर था उसमें डाटाओं को स्टोर करने के लिए पंच कार्ड का उपयोग किया जाता था। वहीं दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में पंच कार्ड की जगह मैग्नेटिक डिस्क या मैग्नेटिक टैप का प्रयोग किया जाने लग गया। पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में हम पंच कार्ड, जिसको हम छिद्रित कार्ड बोलते हैं, उसका प्रयोग करते थे स्टोरेज के लिए। जहां पर आज मेमोरी का यूज हो रहा है ना, जब हम स्टोरेज के लिए मेमोरी का यूज कर रहे हैं, पहली पीढ़ी में बात है 1940 से 1955 तक की, उस टाइम पंच कार्ड का उपयोग करते थे। फिर छप्पन से 1964 तक जो दूसरी पीढ़ी थी उसमें हम पंच कार्ड को छोड़कर और मैग्नेटिक टैप और मैग्नेटिक डिस्क का मेमोरी कार्ड के रूप में प्रयोग करना चालू कर दिए। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में सीपीयू, मेमोरी, प्रोग्रामिंग भाषा, इनपुट आउटपुट डिवाइसों की अवधारणा को विकसित कर लिया गया। और जो सेकेंडरी Generation थी कंप्यूटर की, उस टाइम जो कंप्यूटर की दूसरी Generation थी उसमें हमने सीपीयू को विकसित कर दिया। ठीक है, हमने सीपीयू को विकसित कर दिया, हमने मेमोरी कार्ड को विकसित कर दिया, हमने बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बना दी, हमने इनपुट और आउटपुट डिवाइस बना दी। तो जो सेकंड Generation थी कंप्यूटर की, तब हम CPU, memory card, programming language, input output devices, इन सभी का प्रयोग करने लग गए। तो जो कंप्यूटर की सेकंड Generation थी उसमें हमने इनपुट आउटपुट डिवाइसें, प्रोसेसिंग, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, सीपीयू, मेमोरी, इन सभी का प्रयोग करना चालू कर दिया। ध्यान रहे यहाँ पर मैंने प्रोसेसिंग शब्द बोला था वो गलत है, क्योंकि प्रोसेसिंग तो पहली पीढ़ी में भी थी। ठीक है, अब यदि मैं एग्जाम्पल बताऊं सेकंड Generation के, तो आईबीएम 1620 है, आईबीएम 1401 है, सीडीसी 3600 है, यूनिवैक 1108 है। ये आपको याद करना है। ये सेकंड Generation computer के एग्जाम्पल हैं। उसके बाद आती है तीसरी पीढ़ी का कंप्यूटर, जो 1965 से 1975 तक थे। 1975 से लेकर, सॉरी 65 से लेकर 1975 तक, 1965 से लेकर 1975 तक कंप्यूटर की सेकंड Generation चली थी। तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में ट्रांजिस्टर की जगह हमने आईसी का, देखो पहली पीढ़ी में हमने वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया, ट्रांजिस्टर, सॉरी, उसकी इसके रूप, प्रोसेसर के रूप में, ठीक है, प्रोसेसर के रूप में। जो पहली पीढ़ी थी उसमें हमने प्रोसेसर के रूप में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया, दूसरी पीढ़ी में हमने ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया, वहीं तीसरी पीढ़ी में हमने आईसी का प्रयोग करना चालू कर दिया। हमने ट्रांजिस्टर को भी इग्नोर कर दिया कि हट भाई तेरी जगह हमारे पास और भी बेस्ट ऑप्शन आ गया, और हमने तीसरी पीढ़ी में ट्रांजिस्टर के बजाय आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग करना चालू कर दिया।
इस पीढ़ी में इनपुट देने के लिए कीबोर्ड एवं आउटपुट देने के लिए मॉनिटर का प्रयोग किया जाने लगा। और ध्यान रहे प्यारे साथियों, तीसरी पीढ़ी के जो तीसरी पीढ़ी आई थी ना, उस टाइम हमने तीसरी पीढ़ी से पहले हम कीबोर्ड का और मॉनिटर का प्रयोग नहीं करते थे, लेकिन तीसरी पीढ़ी आने के बाद हमने इनपुट देने के लिए, उसको निर्देश देने के लिए हमने कीबोर्ड का प्रयोग करना चालू कर दिया और कंप्यूटर से आउटपुट लेने के लिए, कंप्यूटर से रिजल्ट लेने के लिए हमने मॉनिटर का प्रयोग करना चालू कर दिया। ठीक है, तो मॉनिटर और कीबोर्ड कब आए थे? तीसरी पीढ़ी में आए थे। <coughs> सबसे पहले ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग इसी पीढ़ी में हुआ था और ओएस जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका सबसे पहले प्रयोग हमने तीसरी पीढ़ी में किया था। तीसरी पीढ़ी से पहले कोई ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं था। आईसी के प्रयोग के कारण कंप्यूटर का आकार बहुत छोटा होता गया, कंप्यूटर बहुत तेज होता गया। पहले हमने वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया, बहुत बड़ी आकार का कंप्यूटर था। फिर हमने ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया, कंप्यूटर और छोटे आकार का हो गया। और लास्ट में हमने आईसी का प्रयोग करना चालू कर दिया। जब से हमने आईसी का प्रयोग चालू किया है तब से कंप्यूटर का आकार तो बहुत ही छोटा हो गया। इस पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रोग्राम लिखने के लिए उच्च स्तरीय भाषाओं का प्रयोग किया जाने लगा और ये कंप्यूटर एक समय में एक से अधिक कार्य कर सकते हैं। तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में हमने क्या किया, प्रोग्रामिंग लिखने के लिए हाई लेवल लैंग्वेज का यूज करना चालू कर दिया। जो उच्च स्तरीय भाषाएँ हैं, जो हाई लेवल लैंग्वेज है, उनका हमने यूज करना शुरू कर दिया। और ये कंप्यूटर जो तीसरी जनरेशन के कंप्यूटर थे ना, वो मल्टी टाइम मल्टीपल काम करने के लिए सक्षम थे। आप एक समय में कितने काम कर सकते हो, कितने भी काम, आठ दस पंद्रह बीस, जो हम फिलहाल में काम करें ना एक साथ कंप्यूटर में आठ दस काम, बिल्कुल ये तीसरी पीढ़ी से होते आ रहे हैं। मेमोरी के रूप में रैम, पहली पीढ़ी में पंच कार्ड आया, दूसरी पीढ़ी में मैग्नेटिक टैप और मैग्नेटिक डिस्क आया, तीसरी पीढ़ी में रैम आ गया मेमोरी के रूप में। तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर के एग्जाम्पल है जैसे आई बी एम तीन सौ साठ है, पी डी पी है, पर्सनल डाटा प्रोसेसर है, आई बी एम तीन सौ सत्तर या आई बी एम एक सौ अड़सठ है। ये सारे के सारे तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर के एग्जाम्पल हैं। उसके बाद आई चौथी पीढ़ी, फोर्थ जनरेशन, उन्नीस सौ छिहत्तर से लेकर अब तक, 1976 से लेकर अब तक जो पीढ़ी चल रही है उसको हम बोलते हैं चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर। ठीक है, चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर, इस पीढ़ी में आईसी की जगह वी एस एल आई और यू एल एस आई, इन दोनों का उपयोग हमने शुरू कर दिया। चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों में हमने वी एल एस आई और यू एल एस आई, पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में हमने प्रोसेसर के रूप में वैक्यूम ट्यूब, दूसरे में हमने ट्रांजिस्टर, तीसरी पीढ़ी में हमने प्रोसेसर के रूप में आईसी का प्रयोग किया। वहीं चौथी पीढ़ी में आईसी को भी मना कर दिया कि तू भी साइड में बैठ आईसी, इंटीग्रेटेड सर्किट, तेरा भी बाप आ गया मार्केट में। और उस बाप का नाम था V S L I, sorry V L S I और यू एल एस आई. तो U L S I, V L S I क्या थे? आईसी के बाप थे, क्योंकि कंप्यूटर में चौथी पीढ़ी आते ही
आईसी को हटा दिया, तू रफा हो यहाँ से, तू कुछ काम की नहीं है, तेरी जिंदगी बर्बाद है, तूने कंप्यूटर को बर्बाद कर दिया, तेरा भी बाप आ गया मार्केट में, तेरे से भी बेस्ट है, तेरे से भी अब कंप्यूटर का आकार छोटा कर देगा, तेरे से भी तेज कंप्यूटर को काम करवाएगा। आईसी को गायब कर दिया कि निकल निकल दफा हो यहाँ से, निकल, दोबारा दिखनी नहीं चाहिए। वी एल एस आई और यू एल एस आई आ गए मार्केट में। किसके रूप में? प्रोसेसर के रूप में। कौन सी पीढ़ी में? चौथी पीढ़ी में। माइक्रो प्रोसेसर का निर्माण भी इसी पीढ़ी में हुआ। भाई हमने ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग किया तीसरी पीढ़ी में, माइक्रो प्रोसेसर आ गए चौथी पीढ़ी में। मेमोरी के रूप में हमने सेमीकंडक्टर मेमोरी का उपयोग किया। पहली पीढ़ी में मेमोरी कार्ड था पंच कार्ड, दूसरी पीढ़ी में मेमोरी कार्ड था मैग्नेटिक टैप, मैग्नेटिक डिस्क, तीसरी पीढ़ी में मेमोरी कार्ड था रैम, और चौथी पीढ़ी में आ गया सेमीकंडक्टर मेमोरी। सेमीकंडक्टर मेमोरी क्या होती है, टेंशन मत लो, आगे बताऊंगा मैं। सिलिकॉन चिप होता है एक ही। जी यू आई आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग किया गया। अब जी यू आई क्या है? ग्राफिक यूजर इंटरफेस। टेंशन मत लो, आगे पढ़ाऊंगा इसके बारे में भी कि ग्राफिक यूजर इंटरफेस होता क्या है। चौथी पीढ़ी में जी यू आई आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग किया गया कि काम लेने के लिए बहुत आसान था। ठीक है, तीसरी पीढ़ी में ऑपरेटिंग सिस्टम आया, चौथी पीढ़ी में ऑपरेटिंग सिस्टम में जी यू आई नाम का एक फीचर लगा दिया गया, उससे जो ऑपरेटिंग सिस्टम था वो बहुत ही स्मूथली काम करना शुरू कर दिया। माउस का प्रयोग शुरू हुआ। भाई चौथी पीढ़ी में आया था ये माउस, जिससे हम लेफ्ट राइट चलते हैं, कभी लेफ्ट कभी राइट कभी लेफ्ट कभी राइट। ये माउस का कमाल है। वो एक गाना है कमर तेरी लेफ्ट राइट हाल है, अजय हुड्डा का गाना है, बहुत मस्त है ना, लड़कियां डांस करती हैं, चाहे उनकी कमर किधर से ना हिले, इस पर मोटी मोटी लड़कियां भी डांस करती हैं। कमर तेरी, अरे भाई कमर नहीं कमरा बोल, कमरा तेरा लेफ्ट हाइट लेफ्ट राइट हाल है। ठीक है, सी तथा C plus plus high level language का प्रयोग भी हमने चौथी जनरेशन में किया। इंटेल कंपनी ने सबसे पहले 1971 में माइक्रो प्रोसेसर चिप का प्रयोग किया था, जिसे इंटेल 4004 कहते हैं। इंटेल कंपनी थी, उसने सबसे पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया 1971 में, जिसका नाम था इंटेल 4004। 1981 में आईबीएम ने होम यूजर के लिए पहला कंप्यूटर बनाया था। 1981 में आईबीएम ने होम यूजर के लिए, घर पर बैठे यूज करने के लिए सबसे पहला कंप्यूटर बनाया था। उन्नीस सौ चौरासी में एप्पल ने मैकिनटोश ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया। आईबीएम का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन और ओएस का मतलब है ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है, ये फैक्ट भी आपको पता होना चाहिए।
आई बी एम तैंतालीस इकतालीस है, डी ई सी दस है, एस टी ए आर एक हज़ार है, पी यू पी ग्यारह है। ये सारे के सारे चौथी जनरेशन से संबंधित हैं। उसके बाद आता है पांचवी जनरेशन। पांचवी जनरेशन के कंप्यूटर, जिसको हम वर्तमान समय में जो हम कंप्यूटर काम ले रहे हैं फिलहाल में, वो पांचवी जनरेशन के कंप्यूटर हैं। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर में ए आई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी की अवधारणा पर आधारित है। जो पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर है ना, वो इंटेलिजेंसी सॉरी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी की अवधारणा पर आधारित है, ए आई की अवधारणा पर आधारित है। इसमें यू एल एस आई का प्रोसेसर के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक है भाई, चौथी जनरेशन में वी एल एस आई और यू एल एस आई दो आए थे जो आईसी के बाप थे। इन दोनों में से यू एल एस आई और वी एल एस आई दोनों एक साथ आए, लेकिन भाई साहब जो यू एल एस आई था ना, उसने क्या किया, दगा किया। किसके साथ? वी एल एस आई के साथ। बा-, नहीं बोलते भाई भाई ने दगा कर दिया, भाई ने भाई के साथ दगा कर दिया। बिल्कुल यू एल एस आई ने वी एल एस आई के साथ दगा किया और वी एल एस आई को मार्केट से गायब कर दिया। मार्केट में कौन रह गया? U L S I. वर्तमान समय में हम यू एल एस आई का प्रयोग करते हैं एक प्रोसेसर के रूप में पांचवी पीढ़ी में। संग्रहण के लिए हम ऑप्टिकल डिस्क या सीडी कॉम्पैक्ट डिस्क का प्रयोग करते हैं। ठीक है, संग्रहण के लिए, स्टोरेज के लिए ऑप्टिकल डिस्क या कॉम्पैक्ट डिस्क का प्रयोग किया जाता है। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर यूजर फ्रेंडली इंटरफेस पर आधारित है। जो पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर है ना, वो यूजर फ्रेंडली इंटरफेस पर आधारित है। किस पर? यूजर फ्रेंडली इंटरफेस पर आधारित है। इंटरनेट, ईमेल तथा डब्ल्यू डब्ल्यू का विकास पांचवी पीढ़ी में हुआ था। इंटरनेट का विकास पांचवी पीढ़ी में हुआ, ईमेल का विकास पांचवी पीढ़ी में हुआ और W W world wide web का विकास पांचवी पीढ़ी में हुआ। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर हैं जैसे डेस्कटॉप है, लैपटॉप है, नोटबुक है, अल्ट्रा बुक है, क्रोम बुक है और परम है। ये सारे के सारे पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर हैं। कंप्यूटर का आकार देखो, कंप्यूटर का आकार है जो लगातार घटता जा रहा है। कंप्यूटर का आकार लगातार घटता जा रहा है, विद्युत खपत लगातार घटती जा रही है। ठीक है, तो कंप्यूटर का आकार अवरोही क्रम में व्यवस्थित करा ले तो पहली पीढ़ी में कंप्यूटर का आकार और बिजली खपत बहुत ज़्यादा थी। दूसरी पीढ़ी में कंप्यूटर का आकार भी छोटा हो गया, विद्युत खपत भी कम हो गई। तीसरी पीढ़ी में कंप्यूटर का आकार और भी छोटा हो गया, विद्युत खपत और भी कम हो गई। चौथी पीढ़ी में कंप्यूटर का आकार और भी छोटा, विद्युत खपत और भी कम हो गई। और पांचवी पीढ़ी में तो भाई कंप्यूटर का आकार बिल्कुल छोटा हो गया, विद्युत खपत बिल्कुल कम हो गई।
इसके अलावा मैं यदि बात करूं मेमोरी क्षमता और प्रोसेसिंग स्पीड के बारे में, देखो पहली पीढ़ी के कंप्यूटर की मेमोरी कैपेसिटी कम थी, प्रोसेसिंग स्पीड भी कम थी। दूसरी पीढ़ी में पहली पीढ़ी के बाप आ गए, प्रोसेसिंग स्पीड भी बढ़ गई, मेमोरी कैपेसिटी भी बढ़ गई। फिर दूसरी पीढ़ी का बाप आ गया तीसरी पीढ़ी में, इसमें प्रोसेसिंग स्पीड और भी बढ़ गई, इसमें स्टोरेज कैपेसिटी और भी बढ़ गई। तीसरी पीढ़ी का बाप आ गया चौथी पीढ़ी में, इसमें तो प्रोसेसिंग स्पीड और भी बढ़ गई और इसमें स्टोरेज कैपेसिटी भी और बढ़ गई। और भाई फिर आ गए पांचवी पीढ़ी में सबका बाप, कौन? सबका बाप, जिसमें प्रोसेसिंग स्पीड और मेमोरी कैपेसिटी दोनों बहुत पीक लेवल पर पहुंच गई। ठीक है, तो जैसे जैसे जनरेशन हम पहली से पांचवी पीढ़ी की ओर चलेंगे तो प्रोसेसिंग स्पीड और मेमोरी कैपेसिटी लगातार बढ़ी है, कंप्यूटर का आकार और विद्युत खपत लगातार घटे हैं। ठीक है, कंप्यूटर की विश्वसनीयता, कंप्यूटर की एक्यूरेसी ये लगातार पहली पीढ़ी से पांचवी पीढ़ी तक बढ़ते गए हैं। ठीक है, तो यदि हम पहली पीढ़ी से पांचवी पीढ़ी तक आते हैं तो केवल विद्युत की खपत और कंप्यूटर का आकार, इन दोनों में क्या हुई है, गिरावट हुई है। बाकी एक्यूरेसी देख लो, विश्वसनीयता देख लो, काम की शुद्धता देख लो, प्रोसेसिंग स्पीड देख लो, कंप्यूटर की मेमोरी कैपेसिटी देख लो, इन सब में क्या हुआ है, पीढ़ी के अकॉर्डिंग ग्रोथ हुई है, पहली पीढ़ी से पांचवी पीढ़ी की ओर बढ़ोतरी हुई है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारी ये पीढ़ियां कंप्लीट हुई, जैसे आपकी पीढ़ी वैसे मेरी पीढ़ी वैसे कंप्यूटर की पीढ़ी। ठीक है, तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में वो धुआंधार गजब कमाल के साथ। अब भी मैं क्लास थोड़ी लंबी ले रहा हूँ क्योंकि मेरे को पता है बाद में क्लास नहीं हो पाएंगी। देखो रेस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है, दादी जी एक्सपायर हैं, उनका एक सपना था कि मैं खुद उनको हरिद्वार लेके जाऊं, लेकिन क्लासों के चक्कर में मैं नहीं जा पाया। और अब मेरे को पता है कि जब दसवें ग्यारहवें दिन से कीर्तन होगा, कीर्तन फिर उसके बाद मृत्यु भोज भी होता है हमारे यहाँ पर, गवर्नमेंट बंद कर रखी है लेकिन होता है। उसके बाद पंद्रहवा होता है, तो उस टाइम क्लास नहीं चल पाएंगे क्योंकि बहुत सारे फैमिली गेस्ट भी रहेंगे, बहुत सारा काम भी रहेगा। ठीक है, और आप सभी को जो भी कैंडिडेट मेरा वीडियो देख रहे हैं उन सभी को बिल्कुल तहे दिल से इनविटेशन है, सबके सब आओ। अलवर थानागाजी तहसील, गांव नारायणपुर है, चांदपुरी है, जो कि थानागाजी से मात्र 20 किलोमीटर साइड में है, सरिस्का से 20 किलोमीटर साइड में। आओ सबके सब, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तहे दिल से स्वागत है आपका। और मस्त तरीके से तीन दिन खाना खाओ, गजब तरीके से जो भी हम बनाएंगे उसको बिल्कुल फुल एंजॉय करो। ठीक है, तो ये था सारी सारी बातें, बिल्कुल तहे दिल से आप सभी का इनविटेशन है। वो पहले मैं मजाक किया था एक बार कि चलो खुद का कुछ लेके आना, कुछ नहीं लेके आना है। सोने की बहुत शानदार व्यवस्था है, पीने की बहुत शानदार व्यवस्था है, खाने की बहुत शानदार व्यवस्था है, घूमने फिरने की बहुत अच्छी व्यवस्था है। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। भगवान की दया से सब कुछ है।
ठीक है, बस एक गर्लफ्रेंड नहीं है, चलो छोड़ो उस चीज़ को, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए, थैंक्स, बाय।